बच्चों very welcome to all of you. Let us start. आप लोग को याद होगा हम लोगों ने क्या चालू कर दिया था, टॉपिक चालू कर दिया था हम लोगों ने अपील, और अपील के अंदर में हम लोगों ने सबसे पहले सीआईटी अपील्स पूरा पढ़ लिया था। उम्मीद है आप लोगों ने सीआईटी अपील्स को फटाफट रिवीजन कर लिया होगा। Let us start and do the another section 253। याद होगा तो 253 भी हम लोगों ने कर लिया था, that was appealable order before ITAT, जिसके अंदर में एक अमेंडमेंट था ट्वेल्व डबल ए के साथ साथ ट्वेल्व ए बी के ऑर्डर के खिलाफ भी आप आईटीएटी में जा सकते हैं। तो 253 वो सारे ऑर्डर देता था जो आप अपीलेबल ऑर्डर हो सकते थे। 253 सबसेक्शन 3 आपसे बात करता था, आईटीएटी को अगर अपील करना है तो जनरल डेज है 60 डेज, हालांकि सर्च के केसेस के अंदर में वो 30 डेज पे आ जाता था, जिसको हमें आगे जाके पहले पढ़ना भी था। 253 सबसेक्शन 4 आपसे कहता था कि जैसे ही आप लोगों ने अपील फाइल की आईटीएटी को, अदर पार्टी को ये नोटिस जाएगा और अदर पार्टी को within 30 days memorandum of cross objection क्या होगा, देने का एक पावर होगा। मेमोरेंडम ऑफ क्रॉस ऑब्जेक्शन दिया जा सकता है बाय दी अदर पार्टी, और मेमोरेंडम ऑफ क्रॉस ऑब्जेक्शन के बेसिस पे आगे आईटीएटी अपना वर्क करेगा। ये आपने एक और बात करी थी। इसके बाद में 253 सबसेक्शन 5 हम लोगों ने पढ़ा था कि आईटीएटी क्या कर सकता है, इस 60 डेज या 30 days of memorandum of cross objection के बाद भी इसे क्या कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है, अगर उसको ऐसा लगता है that there was a valid reason for doing so. फिर हम यहां पे रुक गए थे और इसके आगे का आज हमें पढ़ना है। याद आ रहा है आप लोगों को? चलिए आज इसके आगे का पढ़ते हैं। 253 सबसेक्शन 6 के ऊपर हम लोग चलते हैं। 253 सबसेक्शन 6 हमें बात करता है कि जब हम आईटीएटी के पास जाएंगे तो उसके अंदर में कितनी फीस हमें देनी होगी। याद होगा तो सीआईटी अपील के सामने भी जब हम जा रहे थे तो हमें फीस देनी पड़ रही थी। ठीक उसी तरीके से जब हम आईटीएटी के सामने भी जाएंगे तो हमें फीस देनी होगी। लेट अस चेक कितनी फीस देनी होती है और ये फीस आज कैसे जाती है। ये फीस आज चालान के थ्रू जाती है। सर आईटीएटी को एप्लीकेशन कैसे होता है? आईटीएटी को जो एप्लीकेशन होता है ये एप्लीकेशन ऑनलाइन किया जाता है और इसी के साथ साथ आपको जो चालान होता है उसके अंदर में आपको फीस देनी होती है। So let us start. 253 subsection 6 क्या कहता है? An appeal to appellate tribunal shall be in the prescribe form. Prescribe form कौन सा है हम लोग पहले ही बता दें, प्रिस्क्राइब फॉर्म है form number 36, right. It shall be in the prescribe form. Sir form number याद रखना होगा क्या? मैंने पहले ही बोल दिया बेटा ये सब कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, हालांकि फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको याद रखना चाहिए तो बिल्कुल याद रख लो। An appeal to the appellate tribunal shall be in the prescribe form, verified in the prescribe manner and shall in case appeal made after 1998 irrespective of the date of initiation of assessment procedure relating thereto be accompanied by a fees of. तो सर 1998 के बाद ये एक फीस लागू कर दी गई है, चार पार्ट में डिवाइडेड है। Where total income of assessee as computed by AO, AO की द्वारा कंप्यूट की गई इनकम के ऊपर आपको आपकी फीस पे करनी होगी। If the amount of income as computed by AO is up to 1 lakh rupees और less, the fees is rupees 500। So sir अगर एओ के द्वारा कंप्यूट की गई इनकम आपकी 1 लाख रुपए तक के है तो आपको फीस है 500 रुपीज। 1 लाख से 2 लाख अगर आपकी फीस है, 1 लाख से 2 लाख अगर आपकी इनकम है तो फीस है आपकी 1500 rupees. If it is above 2 lakh rupees then 1% of the assessed income subject to maximum of rupees 10,000. 1% of assessed income और subject to maximum of rupees 10,000। तो ये एक फीस रखी गई है जहां सब्जेक्ट मैटर इनकम से रिलेटेड नहीं है, फॉर एग्जांपल अप्रूवल वगैरह वाले रिलेटेड है, राइट, तो ऐसे केस में एक जनरल फीस 500 रुपीज रखी गई है। जहां असेसमेंट से रिलेटेड नहीं है तो फिर फीस कितनी रखी गई है, 500 रुपीज रखी गई है। Exam point of view prescribe fees भी अगर एग्जाम पे याद नहीं आता तो प्रिस्क्राइब फीस डाल देना, गेम ओवर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सबसेक्शन 6 हमसे बात करता है फीस की। आप बाजू में पॉसिबल है तो ऐसा शॉर्ट में लिख के रखिएगा ताकि जब आप एडिशनल सबसेक्शन पढ़ते रहें तो आपको पता रहे कि ये किस बारे में बात करता है। ठीक है सर, अच्छा जी। <coughs> 253 सबसेक्शन 7 स्टे ऑफ डिमांड। अगर आपको याद होगा तो जब भी हम लोग को कोई भी अपील करना होता है उसके पहले हमें प्री डिपॉजिट ऑफ टैक्स देना होता है। प्री डिपॉजिट ऑफ टैक्स को क्या रोका जा सकता है? यस, कैसे रोका जा सकता है? By providing a stay of demand. तो जब आप आईटीएटी के सामने जाएंगे स्टे ऑफ डिमांड के लिए, स्टे ऑफ डिमांड के अगेंस्ट में, तब भी आपको एक फीस देनी होगी and that fees is rupees 500। That fees will be rupees 500। So An application for stay of demand shall be accompanied by a fees of rupees 500। बस इतनी सी बात है और कोई काम की बात नहीं है। तो ये था 253 जो आपको बता रहा था कि सर कौन-कौन से अपीलेबल ऑर्डर है और अपील करते वक्त क्या-क्या मैकेनिज्म वर्क करेगा, कितनी फीस भरेगी, कौन सा फॉर्म भरेगा। अब आते हैं इस चैप्टर के सबसे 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 इंपॉर्टेंट सेक्शन पे, 254। 254, 254 हमसे क्या बात बात करता है? 254 हमें बात करता है order of appellate tribunal. Sir क्या इसमें अमेंडमेंट है? आंसर इज यस, इसमें भी अमेंडमेंट है by finance act. Proposed amendment कुछ और था और जब फाइनली फाइनेंस एक्ट पास हुआ तो उसके अंदर में कुछ और आया, हम उस बारे में बात करते हैं। 254 हमसे किस किस बारे में बात करता है? सबसे पहले तो 254 हमसे बात करता है कि बॉस आईटीएटी के पास पावर है कि you know after taking such information as it think fit वो अपना ऑर्डर क्या कर सकते हैं, पास कर सकते हैं। दूसरा सबसेक्शन हमसे कहता है कि क्या आईटीएटी अपना खुद का ऑर्डर रेक्टिफाई कर सकते हैं। मैं आपको याद दिला देता हूं, हम लोग चैप्टर में थे रेक्टिफिकेशन। रेक्टिफिकेशन कौन सी अथॉरिटी कर सकती है? इनकम टैक्स अथॉरिटी कर सकती है, जो 116 में लिखी है। क्या आईटीएटी उसमें आता है? आंसर इज नो। तो क्या 154 में आईटीएटी रेक्टिफाई कर सकता है? Answer is no. But ITAT has all the power which are available with the authority, not directly but indirectly वो अपना रेक्टिफिकेशन कर सकता है। 154 में आ, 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 बट यहां उसके पावर दिए हैं। 254 सबसेक्शन 2 हमसे कहता है कि आईटीएटी क्या कर सकता है, रेक्टिफाई कर सकता है।
और इसके बाद 2A के अंदर में आया है सर अमेंडमेंट। ये आपको टाइम लिमिट भी बताता है, साथ साथ में ये भी बताता है कि सर स्टे प्रोसीडिंग्स किस तरीके से की जाएगी। आइए एक एक सबसेक्शन पढ़ते हैं, आपको क्लैरिटी आएगी। सबसे पहले appellate tribunal may, after giving both the parties an opportunity of being heard, pass such order thereon as it think fit. तो ITAT क्या कर सकता है, कोई भी ऑर्डर पास कर सकता है जो उसको लग रहा है सही है, जो उसको लग रहा है कि हाँ ये लॉजिकल है, वो ऑर्डर वो पास कर सकता है। लेकिन दोनों पार्टीज को क्या देना होगा, उसको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देना जरूरी होगा। दूसरा 245 सबसेक्शन 2 क्या बात करता है, क्या वो अपना ऑर्डर रेक्टिफाई कर सकता है? यस, ITAT क्या कर सकता है, अपना ऑर्डर रेक्टिफाई कर सकता है। सर कितने दिन में? विद इन 6 मंथ्स। यस, यहां टाइम लिमिट 6 मंथ्स ही है बिल्कुल। सर चेक कीजिएगा, the appellate tribunal may at any time within 6 month from the end of the month in which order is passed with a view to rectify any mistake apparent from record, amend any order passed by it under section 254 subsection 1. तो 254 subsection 1 के अंदर में जो भी ऑर्डर ITAT ने पास किया है, अगर उसको लगता है if there is a mistake apparent from record, तो ये मिस्टेक को क्या कर सकता है, वो रेक्टिफाई कर सकता है। सर कितने दिन में रेक्टिफाई कर सकता है? विद इन 6 मंथ वो क्या कर सकता है, रेक्टिफाई कर सकता है। याद करना मेरे दोस्त, रेक्टिफिकेशन का जनरल टाइम लिमिट क्या था वहां पे उस 154 में 4 इयर्स का था, राइट। यहां पे वो टाइम लिमिट है 6 मंथ, इस बात को भूलना नहीं है। And shall make amendment if there is a mistake brought to its notice by assessee और असेसिंग ऑफिसर। ये बात समझिएगा, मिस्टेक कोई भी उसके सामने लेके आ सकता है, असेसी भी लेके आ सकता है, असेसिंग ऑफिसर भी लेकर के आ सकता है, ये बात याद रखना होगा। Provided that amendment which has effect of enhancing the liability or reducing the refund, याद कीजिए अपॉर्चुनिटी नहीं देनी होगी अगर आपकी लायबिलिटी बढ़ रही होगी इस अमेंडमेंट से, या आपका जो रिफंड है ये कम हो रहा होगा, तो क्या ओ, ओ बी एच देना जरूरी होगा कि नहीं होगा? होगा, और ये खुद सेक्शन ही कहता है। Provided that any amendment which has effect of enhancing an assessment or reducing a refund or otherwise increasing the liability of the assessee shall not be made. Enhancing an assessment shall not be made unless the appellate tribunal has given notice to the assessee to do so and has allowed a reasonable opportunity of being heard, provided that any application filed by the assessee under this subsection after 1998 shall be accompanied by a fees of rupees 50. So sir, ऐसा कोई भी एप्लीकेशन रेक्टिफिकेशन का अगर होगा तो उसके लिए 50 रुपए की एडिशनल फीस आपको देनी होगी। बहुत मामूली सी फीस है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। सर चलिए सबसेक्शन 1, 254 का सबसेक्शन 1 कहता है आईटीएटी वो सारे ऑर्डर पास कर सकता है जो उसको सही लगता है। सबसेक्शन 2 कहता है ऑर्डर पास करने के बाद अगर उसको दिख जाता है if there is a mistake apparent from record, क्या दिख जाता है, if there is a mistake apparent from record, तो वो 6 month from the end of the month in which order is passed, वहां से वो क्या कर सकता है, रेक्टिफिकेशन पास कर सकता है। लेकिन कोई भी ऐसा रेक्टिफिकेशन जो असेसी की लायबिलिटी एनहांस कर रहा होगा या रिफंड रिड्यूस कर रहा होगा, उसके लिए उसे ओ ओ बी एच देना मैंडेटरी होगा। क्लियर है मालिक? आते हैं सबसेक्शन 2ए के ऊपर। 2A आपको सबसे पहले बताता है कि आईटीएटी कितने टाइम लिमिट के अंदर में पास करेगा। याद होगा तो असेसमेंट चालू करते वक्त भी हम लोगों ने एक बात पढ़ी थी कि अगर आपको पावर दिए हैं तो power comes with a limitation. तो यहां का लिमिटेशन पीरियड कितना है? यहां का लिमिटेशन पीरियड जितने वर्ड है उतना ही, आईटीएटी 4 वर्ड, यहां पे भी 4 साल दिए हैं। 4 साल के अंदर में, 4 साल के अंदर में आईटीएटी को क्या करना होगा साहब, अपना ऑर्डर पास करना होगा। 4 साल, within 4 year, within 4 year from the end of financial year in which appeal is filed under 253(1 और 253(2, वहां से 4 साल आपको क्या करना होगा, अपना ऑर्डर पास करना होगा। तो पहला पॉइंट ये बोलता है 254 सबसेक्शन 2A, चेक कीजिएगा। In every appeal ITAT appellate tribunal where it is possible hear and decide within a period of 4 year from the end of financial year in which appeal is filed. तो सर ये आपको क्या दे रहा है, टाइम लिमिट दे रहा है। यहां पे लिख दीजिए टाइम लिमिट, यहां पे लिख दीजिए रेक्टिफिकेशन। सो आईटीएटी कितने साल में करेगा sir, 4 year from the end of financial year in which appeal is filed. तो जब भी आपने अपील फाइल की उस फाइनेंशियल ईयर एंड से 4 साल के अंदर में आपको क्या दे देगा, आईटीएटी अपना ऑर्डर दे देगा। अच्छा जी, इसके आगे का पार्ट आप पढ़िए, मैं आपको बताता हूं कि क्या चीज यहां पे दी हुई है। मैं चाहता हूं यहां तक का पैराग्राफ, यहां तक का पैराग्राफ आप पढ़ें, सिर्फ यहां तक का पढ़ें, थोड़ा स्लो चलना होगा, अच्छे से जाएंगे। डन सर?
अच्छा जी, आइए समझते हैं ये क्या है। आपको तो याद होगा स्टे ऑफ डिमांड का ऑर्डर का एक पावर सीआईटी अपील के पास था। ठीक उसी तरीके से स्टे ऑफ डिमांड का ऑर्डर कौन दे सकता है? आईटीएटी दे सकता है। ये पावर पहले भी था, ये पावर आज भी है, इसमें कहीं कोई चेंज नहीं आया। एक प्रपोज था कि हाँ स्टे दिया जा सकता है, आपसे 20% लिया जाएगा, जो प्रपोज हुआ 25% के ऊपर, लेकिन फाइनल जब एक्ट को मंजूरी मिली तब वो वापस से 20% पे आ गया। आगे सुनिए, अब तक इसके अंदर में क्या था कि आप 20% ले लेंगे ऑफ द सम ड्यू और इसके अगेंस्ट में आप क्या कर लेंगे, स्टे ऑफ डिमांड दे देंगे। मैक्सिमम स्टे ऑफ डिमांड कितने दिन का दिया जा सकता था? 180 डेज का स्टे ऑफ डिमांड दिया जा सकता था, जिसका मतलब यह है आईटीएटी अगर स्टे ऑफ डिमांड ग्रांट करता है तो 180 डेज के अंदर में उसे पूरा का पूरा केस डिस्पोज ऑफ करना है इंस्टेड ऑफ 4 ईयर। सो अगर आप स्टे ऑफ डिमांड नहीं देते तो आपके पास 4 साल है। स्टे ऑफ डिमांड अगर दे देते हैं तो आईटीएटी खुद अपना टाइम लिमिट कम कर देता है और 180 डेज के अंदर में इसे क्या करना होगा, केस डिस्पोज ऑफ करना होगा। फर्दर अगर आईटीएटी को ऐसा लगता है कि ये जो यू नो 180 डेज में पूरा नहीं हो पाया तो क्या ये एक्सटेंड किया जा सकता था क्या? जी हाँ, ऐसा भी एक पावर दिया गया था जिसके तहत बोला गया था कि अगर आईटीएटी को ऐसा लगता है कि ये जो लेट है ये असेसी के कारण नहीं हो रहा, डिपार्टमेंट के कारण ही हो रहा है या असेसी अदर रीजंस की वजह से हो रहा है, नॉट रिलेटेड टू असेसी। अब ऐसे केसेस में क्या किया जा सकता था, आईटीएटी अपना जो पीरियड था ये एक्सटेंड कर सकता था और ये एक्सटेंशन जो होता था including the original period should not exceed 365 days. मतलब the maximum period by which in case of stay of demand the ITAT should have disposed of the case is 365 days. बराबर है। अब यहां पे चेंज क्या है, दो चेंज आए साहब यहां पे। पहला चेंज, पहला चेंज जरा ध्यान से सुनिए। पहला चेंज, पहला ये होता था कि जब भी आपको स्टे ऑफ डिमांड देना होता था यहां पे आपको सीधा 20% देना होता था। यहां एक और वर्ड ऐड किया, 20% के साथ साथ a sum equal to the amount involved, ये एक वर्ड ऐड कर दिया गया, जिससे फायदा ये हो गया कि अब जरूरी नहीं आपको 20%, अगर आईटीएटी कुछ केसेस में चाहता है तो सम इक्वल टू भी कलेक्ट कर सकता है। ये एक चेंज हुआ। दूसरा चेंज क्या हुआ, दूसरा चेंज हुआ कि जो आपको एक्सटेंशन देना है बियॉन्ड 180 डेज, पहले इसके लिए कोई एप्लीकेशन मैकेनिज्म नहीं था और अब ये स्टे अगर आपको एक्सटेंड करना है तो इसके लिए एप्लीकेशन मैकेनिज्म ला लिया है। मतलब ओवरऑल 365 डेज ही है, पर अब आपको अगर बियॉन्ड 180 डेज करना होगा तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन करना होगा इन द प्रिस्क्राइब फॉर्म, जिससे आपको क्या मिल सकता है, एक्सटेंशन मिल सकता है। ऐसा एक नया प्रोसीजर, एक नया मैकेनिज्म लेकर के आए हैं। चलिए समझते हैं। टू ए, हर केस ट्रिब्यूनल के पास जो जाएगा वो 4 साल के अंदर में डिस्पोज ऑफ करना होगा। फर्स्ट प्रोविजो, फर्स्ट प्रोविजो क्या कहता है? Provided that appellate tribunal may after considering the merit of application, यानी हर केस में स्टे डिमांड नहीं दिया जाएगा, merits of the application by the assessee pass an order, pass an order for stay in any proceeding relating to appeal for a period not exceeding 180 days from the date of such order. तो मैक्सिमम 180 डेज आपको दिया जा सकता था स्टे। इस 180 दिन के अंदर में आपको क्या करना होता था, इस 180 डेज के अंदर में ही आपको आपका ऑर्डर पास करना होता था आईटीएटी को, अगर स्टे दे दिया तो। Subject to condition that assessee deposit not less than, यहां पे 20 कीजिए, प्रपोज्ड था अप्रूव नहीं हुआ, यहां पे 20 है। The assessee shall deposit not less than 20% of the tax, interest, penalty और अदर सम पेबल। यहां पे सिंपल अगर आप डायरेक्ट पढ़ेंगे तो अदर सम पेबल लिखा है, पर उसके अंदर ये सारी चीजें आती है। 20% of the amount of tax, interest, fees, penalty और any other sum under the provision of act और furnishes a security of equal amount in respect thereof. तो पहले आपको क्या करना पड़ता था, 20% of the amount deposit करनी पड़ती थी। अब अगर आप वो नहीं करते हैं तो आप इसके बदले में कोई सिक्योरिटी भी दे दीजिए तो भी चल जाएगा, सिक्योरिटी भी दे दीजिए तो भी चल जाएगा। मेरे हिसाब से बहुत लॉजिकल अमेंडमेंट, क्योंकि ऐसा बैंक गारंटी के केस में भी पहले किया है हमने, सेक्शन पढ़ा है, अरुण जेटली साहब ने किया था अगर आपको याद हो तो। तो यहां पे भी अब वही किया है कि सर अगर आपको लगता है तो आप क्या कर लीजिए, आपको हम स्टे दे देंगे। 20% आपसे क्या कर लिया जाता था, अमाउंट कलेक्ट कर लेते हैं जो भी सम पेबल का है। और इसमें एक और चीज ऐड हो गई, furnishes a security amount in respect to thereof, 20% दो, या तो फिर अमाउंट इक्वल टू सिक्योरिटी आप प्रोवाइड कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आपको स्टे दे देंगे। लेकिन स्टे देने का रूल क्या है, जनरल 4 साल के अंदर में पास होगा, स्टे दे दिया, आईटीएटी अपना ऑर्डर कितने दिन में पास करेगा, 180 डेज के अंदर में डिस्पोज ऑफ करना पड़ेगा। An appellate tribunal shall dispose of the appeal within the said period of stay specified in that order. अब कई बार लोग क्या करते हैं, इसको मिस इंटरप्रीट करते हैं। मैं आपको मिस इंटरप्रिटेशन क्या होता है वो बताता हूं, और मैंने खुद दो बार ये बात बोली ताकि मैं यहां आके आपको इसको क्लैरिफाई कर सकूं। मैंने क्या कहा, स्टे कितने दिन का दिया जा सकता है, 180 डेज का। ये इंटरप्रिटेशन ही गलत है। ओरिजिनली स्टे उतने दिन का दिया जाता है जितना ऑर्डर में लिखा होगा, और मैक्सिमम 180 डेज होता है। यस, आप यहां के वर्ड पढ़ेंगे तो आपको ये इंटरप्रिटेशन क्लियर होगा, चेक कीजिएगा। The tribunal shall dispose of the appeal within the said period of stay specified in that order. यानी ऑर्डर में जनरली 180 डेज नहीं लिखा होगा, ये case to case merits of the case के बेसिस पे डिपेंड करता है कि इसको स्टे कितने दिन का मिलना चाहिए। 180 डेज ये इन जनरल स्टे है, maximum general period of stay 180 days बनता है, पर ऑर्डर हमेशा बताएगा। यानी अगर मैं क्रोनोलॉजी समझाऊं आपको तो ऐसा होगा कि जब भी आईटीएटी स्टे ग्रांट करेगा तो वो सबसे पहले ऑर्डर में लिखेगा। अगर ऑर्डर में नहीं लिखा है तो जनरली 180 डेज आपको मानना होगा। समझ में आई बात? तो सबसे पहले आईटीएटी खुद ऑर्डर में लिख के देगा कि मैं कितने दिन का स्टे दे रहा हूं। अगर नहीं लिखा है तो 180 डेज फर्स्ट प्रोविजो के हिसाब से मानना होगा। सो आईटीएटी अपना ऑर्डर कितने दिनों में पास करेगा? पहला सबसेक्शन कहता है कि 4 साल में पास करना होगा। हालांकि मेरिट ऑफ द केस के बेसिस पे आईटीएटी स्टे दे सकता है। कितने दिन का स्टे देगा? ऑर्डर में लिखा होगा, नहीं लिखा होगा तो 180 डेज। अब वापस से यहां से पूरा पढ़ो, यहां से पूरा पढ़ो, और अमेंडमेंट है इसलिए वापस पढ़ा रहा हूं। In every appeal the ITAT where it is possible may hear and decide such appeal within a period of 4 year from the end of financial year in which appeal is filed. तो जब भी अपील फाइल हुआ वहां के फाइनेंशियल ईयर एंड से 4 साल के अंदर में आईटीएटी को अपना केस कंप्लीट करना होगा। हालांकि अगर आईटीएटी स्टे देता है तो स्टे के अगेंस्ट में कुछ लेगा, ऐसे ही नहीं दे देगा फ्री में, हाँ चलते को स्टे दे दिया। आ, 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 20% of the sum payable which include tax, interest, penalty, other sum payable under the act, 20% of sum payable इस साल से और an amount equal to the security thereof. ये वर्ड इसके अंदर में क्या किया गया, अमेंड किया गया, राइट। इसके बाद आईटीएटी उतने टाइम में डिस्पोज ऑफ करेगा जितने ऑर्डर में लिखा है। ऑर्डर में नहीं लिखा है तो ओवरऑल पीरियड कितना हो गया, 180 डेज में डिस्पोज ऑफ करेगा। चलिए सर, सर ये जो टाइम पीरियड आपने फर्स्ट प्रोविजो के अंदर में बोला है, मे बी जो ऑर्डर में लिखा हो या 180 डेज, क्या ये एक्सटेंड हो सकता है? यस, यहां पे भी अमेंडमेंट है, एक्सटेंड हो सकता है, पर आपको अब इसके लिए क्या करना होगा, एप्लीकेशन करना होगा। But overall period of stay shall not exceed 365, original, original plus extended, overall period shall not exceed 365 days. Check कीजिएगा। सेकंड प्रोविजो क्या कहता है, ध्यान से सुनिए, यहां लिखिए second proviso, provided further that no extension of stay shall be granted by appellate authority where such appeal is not disposed of within the set period of stay as specified in the order of stay. ये 30 कुछ नहीं है, as specified in the order of stay unless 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 the assessee makes an application and has complied with such condition referred to in first proviso and appellate tribunal is satisfied that the delay is disposing is not attributable to assessee. इसके पहले क्या लिखा था, अमेंडमेंट के पहले क्या लिखा था? अमेंडमेंट के पहले ये एप्लीकेशन वाला कोई मैटर नहीं था, कंडीशन वाला कोई मैटर नहीं था। इसके पहले सीधा लिखा हुआ था आईटीएटी क्या कर सकता है, एक्सटेंड कर सकता है स्ट्रेट अवे। अब क्या है, तीन बातें आ गई हैं। पहला, आईटीएटी खुद सेटिस्फाई होना चाहिए that it is not attributable to assessee. दूसरा, फर्स्ट प्रोविजो में हो सकता है इस एक्सटेंशन के लिए कोई कंडीशन दे, वो कंडीशन आपको फुलफिल करनी होगी। तीसरा, आपको बोला गया है कि इसके लिए असेसी को एप्लीकेशन करनी होगी कि काइंडली क्या कीजिए, एक्सटेंड कीजिए।
सो सेकंड प्रोविजो वापस से पढ़ते हैं यहां तक के, further provided that no extension of stay shall be granted by the tribunal where the appeal is not disposed of within the said period of stay as given in the order. तो ऑर्डर में जो दिया है उससे ज्यादा का एक्सटेंशन नहीं किया जाएगा unless three condition. Condition number one, assessee makes an application, इसके पहले ये कभी नहीं था, इस साल से एप्लीकेशन लाया गया है। दूसरा, has complied with the condition referred to in first proviso, कुछ कंडीशन आईटीएटी देगा, वो कंडीशन क्या होगी हमें जानने की कोई जरूरत नहीं, आईटीएटी डिसाइड करेगा, जो कंडीशन दी है वो सेटिस्फाई किया। And appellate tribunal is satisfied that delay in disposing of the appeal is not attributable to assessee, मतलब ये असेसी के कारण नहीं है, कुछ कारणवश आईटीएटी ही इसे डिस्पोज ऑफ नहीं कर पा रहा है, पर ये असेसी के कारण नहीं है, आईटीएटी के पास टाइम नहीं है, दूसरे केसेस चल रहे हैं, टाइम नहीं दे पाए, there could be various reason. Covid nineteen, कई लोगों की क्या थी, डेट्स थी जिसके अंदर में आईटीएटी को अपना डिस्पोज ऑफ करना था, बिकॉज ऑफ कोविड नाइनटीन सारी चीजें बनती नहीं कर पाए। अब ऐसे केसेस में बाय डिफॉल्ट में क्या किया जाएगा, एक्सटेंशन ग्रांट किया जाएगा। हाउएवर दैट एग्रीगेट पीरियड, वर्ड देखिएगा क्या दर्द लिखा है लॉ लिखने वाले ने, the aggregate period of the period of stay originally allowed and the period of stay so extended, जितना पीरियड आपको पहले अलाउ किया गया था plus extended period shall not exceed 365 days and the appellate tribunal shall dispose of the appeal within the period और पीरियड्स, पीरियड और पीरियड्स, पीरियड और periods of stay so extended और अलाउड। एक इच्छा है साहब मेरी, प्लीज मेरी, मेरी रिक्वेस्ट पे वापस 254 पूरा पढ़ेंगे यहां तक के, मेरी रिक्वेस्ट है। 254 को तीन पार्ट के अंदर तोड़िए, 254 1, 254 2, 254 2A। 254 1 आईटीएटी अपना जो ऑर्डर पास करना चाहती है वो ऑर्डर पास कर सकती है, ये नहीं बताया कि वो क्या करेगी, जो उसको सही लग रहा है वो, वो ऑर्डर पास कर देगी। 254 सबसेक्शन 2 कहती है ये आईटीएटी को इनकम टैक्स अथॉरिटी नहीं है, 154 में रेक्टिफिकेशन ना कर पाएगी, इसीलिए हम यहां एक पावर दे रहे हैं 254 सबसेक्शन 2 में कि आईटीएटी को कभी भी ऐसा लगता है if there is a mistake apparent from record तो within six month from the end of financial year in which order is passed आपको क्या करना पड़ेगा, six month, six month from the end of the month, not financial year, six month from the end of the month in which order is passed, वहां से वो अपना ऑर्डर क्या कर सकती है, रेक्टिफाई कर सकती है when there is a mistake apparent from record. फिर 254 2A की बात कर रहे हैं, 254 2A सबसे पहले कहता है कि आईटीएटी के पास जब भी केस आया चार साल के अंदर में, फोर ईयर, यहां है वो word financial year, four year from the end of financial year in which appeal is filed, ये अपना केस डिस्पोज ऑफ करेगा। हालांकि प्रोविजो वन, प्रोविजो वन कहता है कि हां कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्टे ऑफ डिमांड दिया जा सकता है, लेकिन अगर आईटीएटी स्टे ऑफ डिमांड देता है तो 180 डेज।
गलत, as mentioned in the order और 180 days shall dispose of the case. अगर ऑर्डर में नहीं लिखा है, 180 डेज इन जनरल मानना है, ऑर्डर में लिखा है तो जितना ऑर्डर में लिखा है उतने में। लेकिन स्टे देने से पहले क्या लिया जाएगा? सुकून लिया जाएगा। किसके द्वारा? डिपार्टमेंट के द्वारा। कैसे? असेसी को बोलेंगे 20% ऑफ सम पेबल निकाल, या फिर सिक्योरिटी दे इक्वल टू द अमाउंट। अगर तू पैसा नहीं दे सकता, टैक्स नहीं दे सकता, उसके बदले में सिक्योरिटी दे, या तो जमीन या तो जर, ये देना तेरे को जरूरी है। सेकंड प्रोविजो कहता है ठीक है साहब, 180 डेज में डिस्पोज ऑफ आप नहीं कर पाए, 180 डेज में आप डिस्पोज ऑफ नहीं कर पाए, असेसी की इसमें कोई गलती नहीं है, आईटीएटी के पास टाइम नहीं था, असेसी की इसमें कोई गलती नहीं है, फर्स्ट प्रोविजो में कुछ कंडीशन दी थी, वो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है और असेसी एप्लीकेशन कर देता है, तो ऐसे केसेस में क्या कर दिया जा सकता है, ये टाइम लिमिट बढ़ा दिया जा सकता है। कितने दिन से बढ़ाएंगे, ऑर्डर में लिखा होगा, आईटीएटी डिसाइड करेगा। हालांकि मैक्सिमम कितने दिन बढ़ा सकते, कितने दिन बढ़ाएंगे इसका मिनिमम पीरियड नहीं लिखा है बाबू। हो सकता है एक महीना, आईटीएटी को नेक्स्ट डेट मिल रही है, आईटीएटी बोले चलो एक महीने से बस एक्सटेंड कर रहा हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि overall period shall not exceed 365 days. बिल्कुल सही समझे आप सब। हाँ, इसके आगे थर्ड प्रोविजो क्या कहता है, लीजिए यहां लिखिए थर्ड प्रोविजो, यानी 254 2A के तीन प्रोविजो है। थर्ड प्रोविजो क्या कहता है? थर्ड प्रोविजो कहता है मान लीजिए आपको टाइम दिया था, उस टाइम लिमिट के अंदर में आईटीएटी केस डिस्पोज ऑफ नहीं कर पाया, या एक्सटेंडेड पीरियड 365 डेज के अंदर में भी आईटीएटी डिस्पोज ऑफ नहीं कर पाया, तो ऐसे केसेस में जो स्टे दिया गया था असेसी को, स्टे ऑफ डिमांड, ये स्टे ऑफ डिमांड वेकेट कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, और अब असेसी को बोला जाएगा बेटा चल बेटा पूरा भर ले रे, अब उससे पूरा अमाउंट भरवाया जाएगा। चेक कीजिएगा। Provided also that if the assessee, sorry, if such appeal is not disposed of within the period allowed under the first proviso or the period or periods extended allowed under the second proviso, which shall not in any case exceed 365 days, the order of stay shall stand vacated, shall stand vacated after the expiry of such period, even if the delay is not attributable to assessee. अब असेसी की गलती हो या ना हो, जो हमने आपको स्टे दिया था काम खत्म हो गया सब, अब माफ कीजिएगा हमने आईटीएटी को कहा था आईटीएटी काम कर दे, अब यहां पे गलती आईटीएटी की भी होगी तो भरपाई असेसी को करनी होगी, लॉ ऐसा कहता है। मतलब कुल मिलाकर के स्टे जो दिया है हटा दिया जाएगा। भले आईटीएटी ने बोला ये स्पेशल केस है, ये है वो है, कोई चीज कंसिडर होने वाली नहीं। अच्छा जी, 254 2B, द कॉस्ट ऑफ, अब इसके आगे के सबसेक्शन कोई रेलेवेंट नहीं है, बट स्टिल लॉ दिया है, बेर एक्ट में दिया है, हम पढ़ेंगे। 254 2B, the cost of any appeal to the appellate tribunal shall be at the discretion of that tribunal. So जो कॉस्ट होगी ट्रिब्यूनल की या, अ, उसके जो खर्चे होंगे किस तरीके से बेयर किए जाएँगे या किस तरीके से वो वर्कआउट होगा वो ट्रिब्यूनल डिसाइड करेगा। That is the procedural part. The appellate tribunal shall send a copy of order under this section to the assessee and the PCIT और CIT. Finally ITAT ने जो भी अपना ऑर्डर पास किया, इस ऑर्डर का कॉपी क्या किया जाएगा, दोनों को सेंड कर दिया जाएगा। डिपार्टमेंट में CIT को सेंड किया जाएगा एज वेल एज असेसी को सेंड कर दिया जाएगा कि मैंने मेरा ये डिसीजन इस सेक्शन के अंदर में लिया है। 254 सबसेक्शन 4 कहता है order passed by appellate tribunal on appeal shall be final. इस पॉइंट पे मैं आपको रोकता हूँ। ITAT सेक्शन 254 सबसेक्शन 4 कहता है कि ITAT ने भी जो ऑर्डर लिया ये फाइनल ऑर्डर है। ITAT ने जो ऑर्डर लिया ये फाइनल ऑर्डर है। ITAT ने जो ऑर्डर पास किया ये फाइनल ऑर्डर है। इसका मीनिंग क्या है? ITAT is a final fact finding authority. ध्यान से सुनिएगा, ITAT is a final fact finding authority जिसके अगेंस्ट में मान लीजिए क्वेश्चन ऑफ फैक्ट और क्वेश्चन ऑफ लॉ, ये दो तरह के क्वेश्चन होते हैं, राइट। क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या है, इसका एक एक्सप्लेनेशन है, पर क्वेश्चन ऑफ लॉ है या नहीं है वास्तविकता में हाई कोर्ट डिसाइड करता है कि whether this is a question of law. एक जनरल गाइडलाइन दी है what should be the question of law, इसकी जनरल गाइडलाइन है, आपके नोट्स में भी दी हुई है, लेकिन, लेकिन एक्चुअली प्रैक्टिकली ये हाई कोर्ट डिसाइड करता है whether it is a question of law और it is not a question of law. ठीक है, क्वेश्चन ऑफ फैक्ट के बेसिस पे हाई कोर्ट में आप नहीं जा सकते। क्वेश्चन ऑफ फैक्ट के बेसिस पे आप हाई कोर्ट में नहीं जा सकते। हाई कोर्ट में वो केस अगर एक्सेप्ट हो गया that has to be a question of law. That means अगर ITAT कोई ऑर्डर पास कर दे ये फाइनल हो जाएगा, ये हाई कोर्ट में तब तक नहीं जाएगा till it is a question of law. तो मैं यहां पे आपको ब्रैकेट में लिखा रहा हूं, आप लिख लीजिए case won't go to high court if it is not a question of law. Case won't go to High Court if it is not a question of law.
डन सर। चलिए 253 कौन कौन से ऑर्डर के खिलाफ आप आईटीएटी में जा सकते हैं। 254 ऑर्डर कैसे पास किया जाएगा, आईटीएटी द्वारा। आईटीएटी किस तरीके से क्या करेंगे, ऑर्डर पास करेंगे। अब 255 बताता है procedure of appellate tribunal. Appellate tribunal के अंदर में प्रोसीजर किस प्रकार की होगी। सबसेक्शन 1 सबसे पहले बात करता है कि सर आईटीएटी के अंदर जो डिसीजन लेंगे ये बेंच डिसीजन लेंगे, और बेंच को कौन कॉन्स्टिट्यूट करेगा, प्रेसिडेंट। याद आ रहा है 252 में हम लोगों ने कहा था कि आईटीएटी के अंदर में एक प्रेसिडेंट, एक वाइस प्रेसिडेंट होगा, कुछ जुडिशियल मेंबर होंगे, कुछ अकाउंटेंट मेंबर होंगे। तो इसका कॉन्स्टिट्यूशन कौन करेगा, प्रेसिडेंट करेगा। सबसेक्शन 1 सबसे पहले यह बात करता है, the power and functions of appellate tribunal may be exercised and discharged by bench constituted by the president of the appellate tribunal from amongst the member thereof. तो जो भी बेंच होगा इसका कॉन्स्टिट्यूशन कौन करेगा, प्रेसिडेंट करेगा। ये एमसीक्यू बन सकता है। सबसेक्शन 2 आपसे किस बारे में बात करता है? सबसेक्शन 2 बात करता है जनरली जब भी किसी कोई बेंच होगा इसके अंदर में एक जुडिशियल मेंबर और एक अकाउंटेंट मेंबर होना जरूरी है, अनलेस एंड अनटिल कोई लिमिट स्ट्राइक ऑफ करी गई हो as per the rule of tribunal. Subsection 2, subject to the provisions contained in subsection 3, जब तक सबसेक्शन 3 स्ट्राइक नहीं करता तब तक अ बेंच, कोई भी बेंच में एक जुडिशियल मेंबर होगा और एक अकाउंटेंट मेंबर होगा जो डिसीजन लेंगे। मतलब आईटीएटी का जो बेंच होगा जो डिसीजन देगा, टेक्निकली आप इन्हें जज कह सकते हैं आईटीएटी के, तो इसमें एक जुडिशियल मेंबर होगा, एक अकाउंटेंट मेंबर होगा, unless and until subsection 3 is satisfied, यानी subsection 2 is subject to subsection 3। Subsection 3 क्या कहता है, जरा ध्यान से सुनिए। सर अगर एक केस एक मिनिमम लिमिट के ऊपर नहीं जाता, ये लिमिट प्रोवाइडेड है by act only as of now, हालांकि आ, ये लिमिट को रिवाइज करने का पावर भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। अगर मान लीजिए केस एक लिमिट के ऊपर नहीं जाता या एक प्रिस्क्राइब लिमिट प्रिस्क्राइब किया उससे ऊपर नहीं जाता, तो फिर सिंगल मेंबर बेंच रखना या डिविजनल बेंच ही रखना, that is two member bench ही रखना, इसके ऊपर का डिसीजन सबसेक्शन 3 के अंदर में आता है। आइए देखते हैं क्या है वो लिमिट, किस केस में सिंगल बेंच या डिविजनल बेंच वर्क करेगा। The president और any other member of appellate tribunal, the president और any other member of appellate tribunal authorised in this behalf by the central government may sitting singly dispose of any case. Generally subsection 2 क्या कहता है, कोई भी केस डिस्पोज ऑफ करने के लिए कौन होना चाहिए, एक जुडिशियल मेंबर, एक अकाउंटिंग मेंबर। सबसेक्शन 3 कहता है सिंगली भी कोई केस को डिस्पोज ऑफ कर लेंगे, एक ही जुडिशियल मेंबर होगा या एक ही अकाउंटेंट मेंबर होगा।
The president और any other member authorized sitting singly dispose of any case which has been allotted to bench if he is the member and has pertained to the assessee whose total income as computed by AO does not exceed 50 lakh. अगर किसी पर्टिकुलर असेसी की इनकम जो एओ द्वारा कंप्यूटेड है ये 50 लाख से ऊपर नहीं जा रही, 50 लाख से ऊपर नहीं जा रही, 50 लाख से ऊपर नहीं जा रही, तो सिंगल मेंबर बेंच भी इस केस को डिस्पोज ऑफ कर सकता है। 50 लाख के ऊपर का मैटर होगा, बाय डिफॉल्ट में दो लोग लगेंगे इसके लिए, सीधी बात कही गई। And president may for the disposal of any particular case constitute special bench of 3 or more members of whom necessary be judicial member and one accountant member. आ हा हा, पूरा प्रोविजन 2 और 3 को जोड़ के आपको समझाता हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा। डिसीजन कौन देगा? बेंच देगा। बेंच कौन कंस्टिट्यूट करेगा? प्रेसिडेंट। ऐसा कौन कहता है? सबसेक्शन 1। सबसेक्शन 3 पहले बोल रहा हूं और फिर 2 बोल रहा हूं। 3, एक मेंबर भी केस डिसाइड कर सकता है, be it judicial be it accountant, president decide करेगा, राइट। एक मेंबर भी केस डिसाइड कर सकता है अगर असेसी की total income as computed by AO 50 lakh के ऊपर नहीं जा रही, बराबर। दूसरा, 50 लाख के ऊपर जारी होगी तो, 50 लाख के ऊपर अगर जारी होगी तो एटलीस्ट 2 मेंबर का बेंच इस केस को सुनेगा, जिसमें से एक जुडिशियल होना चाहिए, एक अकाउंटेंट होना जरूरी है, बराबर है। अच्छा, कुछ स्पेशल केसेस में सबसेक्शन 3 वापस आता है, कुछ स्पेशल केसेस में क्या किया जा सकता है, आईटीएटी स्पेशल बेंचेस भी लेके आ सकता है। स्पेशल बेंच मतलब क्या होता है? न एक सिंगल बेंच, न divisional bench, special bench. Special bench किस केस में कभी हुआ है क्या? हाँ साहब हुआ है, बहुत सारे केसेस में हुआ है। कुछ ऑफ द फेमस केसेस जहां पे आईटीएटी का मैटर नहीं था बट ट्रिब्यूनल का मैटर था, अजमल कसाब के केस में स्पेशल बेंचेस बैठे थे, यस। देन पूना वाला केस के अंदर में बैठे थे, uh, हीरा भाई गुजरात के केस में आईटीएटी ने स्पेशल बेंच बैठाए थे। तो कुछ स्पेशल बेंच स्पेशल केसेस के अंदर में हो सकते हैं, राइट। ये भी बातें थी कि आई you know जब इसके अंदर में था वोडाफोन आइडिया का मैटर चल रहा था, तब भी स्पेशल बेंच के थ्रू डिस्पोज ऑफ होने वाला था, लेकिन वो वर्कआउट नहीं हो पाया और फाइनली डिसीजन हायर अथॉरिटीज से आ गया। 255 सबसेक्शन 4 बताता है डिसीजन कैसे लिया जाएगा, ध्यान से सुनिएगा। जनरली सिंगल मेंबर होगा तो फिर डिसीजन तो वही ले लेगा, वही मेजोरिटी हो गया। अगर डिविजनल बेंच है जहां पे दो लोग हैं या फिर स्पेशल बेंच है जहां पे दो से ज्यादा लोग हैं, तो ऐसे केसेस में डिसीजन कौन लेगा? ऐसे केसेस में जो आपको डिसीजन लेना है वो मेजॉरिटी से लिया जाएगा। मान लीजिए अगर दोनों अपनी राय में इक्वली डिवाइडेड है तो क्या किया जाएगा? मैटर रेफर किया जाएगा प्रेसिडेंट को on point to point basis और उसके बाद डिसीजन लिया जाएगा मेजॉरिटी के बेसिस पे।
If the member of the bench differs in opinion, if the member of the bench differs in opinion on any point, the point shall be decided according to the opinion of majority. ये point कैसे किया जाएगा? Decide किया जाएगा on the basis of opinion of majority. If the there is a majority, but if the members are equally divided, then it shall state the point or points on which they differ, and the case shall be referred by the president for hearing on such point or points by one or more of the other member, and shall be decided according to the opinion of majority of the members of appellate tribunal who have heard the case, including those who have first heard it. तो सीधी सीधी बात बताई गई है। 255 भी कोई इतना बड़ा नहीं था, चार सबसेक्शन का केस था, चार सबसेक्शन 255 के वापस से एक बार रिकॉल करा देता हूं। सबसेक्शन 1 हमसे कहता है कि सर जो जज होंगे इसका डिसीजन कौन लेगा, प्रेसिडेंट लेगा। 3 कहता है कि अगर इनकम 50 लाख रुपए से ऊपर नहीं जा रही होगी तो फिर सिंगल मेंबर बेंच भी डिस्पोज ऑफ कर सकता है, और अगर 50 लाख से ऊपर जा रही होगी तो फिर मल्टीपल बेंच, मल्टीपल पीपल रहेंगे, जिसमें से एक जुडिशियल एक अकाउंटेंट होगा। स्पेशल केसेस के अंदर में 3 या उससे ज्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन उसमें एक जुडिशियल और एक अकाउंटेंट होना जरूरी है। फोर्थ कहता है कि सर जब भी डिसीजन लिया जाएगा मेजॉरिटी से लिया जाएगा, अगर वो इक्वली डिवाइडेड होंगे तो मैटर किसको रेफर किया जाएगा, प्रेसिडेंट को, जो फिर पॉइंट टू पॉइंट बेसिस पे अपना ओपिनियन देगा और फिर डिसीजन मेजॉरिटी से लिया जाएगा। हाँ चलिए इतना कंप्लीट हो गया, क्यों ना हम प्रोविजन को लिख भी लें, यस और नो। आइए <coughs> लिखने वाला पार्ट करेंगे साहब, IT eighty वाला पार्ट करेंगे साहब। चलिए सबसे पहले आ जाइए, लिखिएगा सेक्शन 252 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आईटैट, यहां लिखिए रेफर नोट्स। बिल्कुल सेक्शन काम का नहीं, हम टाइम वेस्ट करने नहीं वाले। 253 काम का है भी और नहीं भी, इसीलिए दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। Refer order against which matter could be referred to ITAT page number. सबसे पहले नोट्स में जाइए, यहाँ पे पेज नंबर लिख दीजिए, मैटर ओवर कीजिए। यहाँ वो पेज नंबर है 6.11, यहाँ पे जाइए, यहाँ पे लिख दीजिए।
इसी के नीचे application to ITAT shall be made in 60 days from the date of order referred under section 253 subsection 1. मैं यहाँ 60 डेज वाला नहीं लिख रहा हूँ, वो यहाँ काम का नहीं है, सर्च में काम का है, वहां देखेंगे। Done, okay. Then the other party upon receipt of notice can file memorandum of cross objection within 30 days of receipt of notice. ITAT may admit an appeal oblique memorandum beyond 60 oblique 30 days if there was a sufficient cause. If there was a sufficient cause. लो साहब, नेक्स्ट फीस।
Income as per AO up to 1 lakh 500, 1 lakh to 2 lakh 1500, above 2 lakh 1% of assessed tax, assessed income not tax, और maximum 10,000. Other matter 500 rupees. 253 subsection 6. Stay of demand fees rupees 500, 253 subsection 7. ले साहब आपका 253 यहाँ पे ओवर हुआ। नेक्स्ट सेक्शन जो सबसे ज्यादा काम का है 254, order of it at. 254 subsection 1, 254 subsection 2, 254 subsection 2A, 254 subsection 3, 254 subsection 4. ITAT may pass such order as it think fit. ITAT can do rectification within 6 months from the end of the month in which order ought to be amended was passed. If there is a change in liability, provide OOBH. Decide the case within 4 years from the end of financial year in which appeal is filed. First proviso. First proviso. Stay order can be provided by ITAT upon application not exceeding period mentioned in order or 180 days, provided point number 1, assessee deposit 20% of sum payable or point number 2, furnish security equal to the amount. Second proviso, upon three conditions extension to the period of stay can be provided, but aggregate period shall not exceed 365 days. 1. Condition is satisfied. Point number 2, application is made. IT80 is satisfied. It is not because of assessee. Assessee की गलती होगी तो फिर उसको स्टे देने की क्या जरूरत है, एकदम logical point. Third proviso, if case is not disposed of within original oblique extended period, stay shall be vacated. Stay shall be vacated.
डन साहब। ये आपका फ्लो चार्ट भी बन रहा है। सब सेक्शन 3 आपसे क्या कहना चाह रहा है, कॉपी ऑफ ऑर्डर, टू भी नहीं लिखे तो भी चलेगा, will be sent by ITAT to assessee and PCIT oblique CIT। Sub section 4 हमसे क्या कहना चाह रहा है, order passed by the ITAT is final. यहां लिख दीजिए सब्जेक्ट टू 256 टू 260A, ये हाई कोर्ट वाला पॉइंट आ गया। Is that done साहब? ये हो गया। आ जाते हैं 255, वो तो हम यहीं पे लिखेंगे साथ साथ में, इसी के नीचे लिखिए सेक्शन 255 प्रोसीजर ऑफ आईटैट।
वन टू थ्री फोर। लो साहब, वन क्या कहता है? Bench of ITAT shall be constituted by president. Subsection two क्या कहता है? Subject to subsection three, every bench shall have one judicial and one accountant member. Subsection three क्या कहता है? If total income as assessed by AO does not exceed 50 lakh, <coughs> then single member bench subject to approval by president. Special bench could also be formed. Special bench could also be formed. Done sir. Subsection 4 क्या कहता है? Decision is taken by majority. If member differs, then matter will be referred to president who shall give the decision on point to point basis and then decision is taken by majority. लो साहब ये भी हो गया, लिख लीजिए साहब, कंप्लीट कर लीजिए। डन सर? यस। तो सर उम्मीद है मज़ा आ रहा होगा आपको। नहीं हुआ है, एक मिनट ये लिख लो। चलिए अब तो डन हो गया होगा साहब। आ जाते हैं आगे बुक्स में, आगे आइए। अब हमें कुछ केस लॉस पढ़ने होंगे, यहीं से कुछ केस लॉस पढ़ने होंगे। पेज नंबर 19 से आपको कुछ रेलेवेंट केसेस दिखेंगे, इन केस लॉस पे आइए। सबसे पहले जो तीन केसेस अपने को पढ़ने हैं उसमें से पहला केस दिखता है लक्ष्मण दास भाटिया हींगवाला versus ACIT. Mark this case as important, ये केस हमें याद रखना होगा। केस कहता क्या है, क्या आईटीएटी अपना ऑर्डर रिकॉल कर सकता है क्या? इसके अगेंस्ट में एक और केस हमें पढ़ना होगा, सीआईटी वर्सेस अर्नेस्ट एक्सपोर्ट्स, ये भी इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा। इस केस में था कि क्या वो रिव्यू कर सकता है क्या। सबसे पहले तो दोनों के बीच का फर्क समझिए। रिव्यू का मतलब है taking a different view from an earlier view, taking a different view from an earlier view, taking a different view from an earlier view. क्या ये हो सकता है क्या? सबसे पहले पढ़ लेते हैं, चलिए आइए। CIT versus Ernest export. ITAT ने कोई डिसीजन दिया, let's say this particular deduction is allowed.
लेटर ऑन आईटीएटी ने इसके ऊपर अपना रेक्टिफिकेशन ओपन किया और रेक्टिफिकेशन अंडर 254 सबसेक्शन 2 ओपन करके अपना ओपिनियन चेंज कर दिया, कह दिया कि सर रिव्यू पॉसिबल है और कह दिया कि सर मैं इसको पहले अलाउ कर रहा था, अब मैं इसको अलाउ नहीं कर रहा हूं। ऐसा किया जा सकता है क्या? इस बात पे CIT versus Ernest Export, it was a Bombay High Court judgment, और इस केस में यह डिसीजन हुआ कि देखिए 254 सबसेक्शन 2 आपको रेक्टिफिकेशन का पावर तो देता है लेकिन रिव्यू का पावर नहीं देता। अगर आप रिव्यू कर लेंगे इसका मतलब आप अपना ओपिनियन चेंज कर लेंगे, और अपना ओपिनियन चेंज कर लेना not suitable at the level of ITAT, because ITAT एक बहुत बड़ी अथॉरिटी है, last authority for the purpose of checking the facts. और अगर अपना ये व्यू चेंज कर लेती है, रिव्यू पूरा का पूरा व्यू ही चेंज कर लेना, रिकॉल पहले का ऑर्डर कैंसिल कर लेना और पूरा का पूरा अपना ऑर्डर जो था वो कैंसिल कर देना और नया ऑर्डर पास करना, रिव्यू कर सकते हैं क्या? आंसर इज नो। और ऐसी चीज की, की गई थी सीआईटी वर्सेस अर्नेस्ट एक्सपोर्ट्स। आइए केस पढ़ते हैं। Does the appellate tribunal has power to review review taking a different view और reappreciate the correctness of earlier decision? जो पहले डिसीजन लिया था क्या उसको बदला जा सकता है क्या? Tribunal while dealing with the application under 254 subsection 2, मतलब वो रेक्टिफिकेशन वाला, virtually reconsider the entire matter and come to different conclusion. This amounts to reappreciation or correctness of earlier decision on the merit, which is beyond the scope of power under 254. 254 के अंदर में आपको क्या किया गया है, आप अपना ऑर्डर को रेक्टिफाई कीजिए, लेकिन आप अपना ओपिनियन चेंज कर लेंगे ये बात कहीं नहीं कही गई है। तो क्या रिव्यू कर सकता है आईटीएटी अपना order? Answer is no, ITAT अपना ऑर्डर रिव्यू नहीं कर सकता। CIT versus Ernest Export. At the same time अब हम आते हैं लक्ष्मण दास भाटिया हींग वाला, अनदर इंपॉर्टेंट जजमेंट। चलिए रिव्यू नहीं कर सकते, रिकॉल कर सकते हैं, मतलब ओरिजिनल ऑर्डर जो पास किया गया था इसे कैंसिल किया जाए और नया ऑर्डर पास किया जाए, क्या ये पॉसिबल है? ये पॉसिबल है सर, आप अपना ओपिनियन चेंज नहीं कर सकते, पर हां आप अपना ऑर्डर कैंसिल करके नया ऑर्डर पास कर सकते हैं। Can ITAT has a power to recall its own order? The tribunal has no inherent power to review its own judgment or order on the merits of reappreciation. However, the power to recall has to be distinguished from a power to review. While the tribunal does not have an inherent power to review, It can recall its order for the purpose of correcting a mistake apparent from record. वो अपना ऑर्डर रिकॉल कर सकते हैं, रिव्यू नहीं कर सकते। तो सर रिकॉल करना मतलब क्या? पहले वाले ऑर्डर को कैंसिल करना। रिव्यू मतलब क्या? अपने ओपिनियन को चेंज कर देना। रिकॉल के अंदर में आप अपना ओपिनियन चेंज नहीं करते, एक बात याद रखिएगा। वो डिसअलाउ था उसको डिसअलाउ करते हैं, फर्दर कुछ करेक्शंस करने हैं which is a mistake apparent from record, जिसके दो व्यूज पॉसिबल नहीं है, वो आप सुधार लो, कोई पॉसिबल कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप अपना ओपिनियन चेंज करके असेसी की लाइबिलिटी बढ़ा देंगे if it is not a mistake apparent from record, ये पॉसिबल नहीं है। तो ये दो केसेस बहुत ज्यादा काम के। लक्ष्मण दास सिंह वाला रिकॉल नहीं कर सकते, रिव्यू वाला मैटर, अर्नेस्ट एक्सपोर्ट्स वाला मैटर। <coughs> रुकिए, एक और case, CIT versus Prithvi brokers and share holders. याद होगा तो ये केस सीआईटी अपील से रिलेटेड है, पर हम केस पढ़ रहे हैं तो ये भी एक केस पढ़ लेते हैं। याद होगा तो एओ के सामने अगर कोई भी फ्रेश स्टेटमेंट आपको लेके आना है, कोई भी नया क्लेम करना है, तो it can not be done unless and until you file a revise return. But क्या सीआईटी अपील के सामने विदाउट रिवाइज रिटर्न ये किया जा सकता है? यस, किया जा सकता है। कौन कहता है? Prithvi brokers. An additional claim can be raised before the appellate authority even if no revised return is filed. The appellate authority have jurisdiction to permit additional claim before them, though the exercise of such jurisdiction is entirely the authority's discretion. तो वो चाहे तो without revised return भी ये चीज कर सकते हैं। Again important case. Coming to the another important case, National Thermal Power Company. Very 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 important. सबसे पहले तो केस को रीड कीजिए। वापस से एक बार याद दिलाता हूं, सीआईटी अपील के सामने, लेट्स से एओ के सामने कोई एडिशनल एविडेंस लेके क्लेम किया जा सकता है क्या? क्लेम करना भी अगर एओ के सामने तो आपको रिवाइज रिटर्न करके करना होगा। दूसरा, सीआईटी अपील के सामने क्या न्यू एविडेंस लेके आ सकते हैं even without giving the revise return? बिल्कुल हो सकता है। पृथ्वी ब्रोकर का केस था कि आप लेके आ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये एओ का यू नो सीआईटी अपील का अथॉरिटेटिव डिस्क्रिप्शन है। तीसरा सवाल होता, आईटीएटी के सामने क्या कोई एडिशनल चीजें लाई जा सकती है, हाँ या ना? एडिशनल एविडेंस लाए जा सकते हैं, हाँ या ना? And even without revise return भी काम किया जा सकता है, हाँ या ना? इस बारे में क्लैरिटी दी आपको नेशनल थर्मल पावर कंपनी ने। आइए केस पढ़ते हैं।
Under section 254, the tribunal may, after giving both the party to the appeal an opportunity of being heard, pass such order as it think fit. Subsection 1 कहता था. The power of tribunal is not restricted only to the grounds of appeal raised by assessee or the department. ITAT का power सिर्फ इतना नहीं है कि वो you know जो मैटर रेज किया है बस उसी पे डिसीजन दे। ITAT एक पावर रखता है जहां पे वो एडिशनल ग्राउंड्स पे भी जा सकता है, एडिशनल एविडेंस भी एक्सेप्ट कर सकता है। If for example as a result of a judicial decision while giving while uh, judicial decision given while the appeal is pending before tribunal, it is found that a taxable item is not to be taxed or deduction is to be allowed, then there is no reason why the assessee should be prohibited from raising that question before the tribunal for the first time. Similarly, if the tribunal finds that as a result of judicial decision given when the appeal is pending before the tribunal, a non-taxable item is to be taxed or permissible deduction is to be disallowed, then it can tax the item or disallow the deduction. There is no reason to restrict the power of tribunal under 254 only to decide on the ground which are raised before or from the order of CIT appeal. Hence, there is no reason why tribunal should be prevented from considering the question arising in the assessment proceeding not raised earlier. The view that tribunal has to confine itself to the issue arising out of appeal before CIT appeal is not a correct view, and tribunal has power to consider any ground raised by the assessee or a department for the first time before the tribunal, although it has not been raised before lower authority. तो क्या फर्स्ट टाइम कोई केस जो इसके पहले कभी भी सीआईटी अपील के सामने नहीं आया, क्या वो डायरेक्टली एनटीपी क्या वो डायरेक्टली आ सकता है? Answer is yes. NTPC National Thermal Power Company का केस ये कहता है कि हाँ ऐसा हो सकता है, क्योंकि इसका पावर सिर्फ रिस्ट्रिक्टेड नहीं है उतने ही मैटर पे जितना सीआईटी अपील तक के हुआ होगा। ये एक हायर अथॉरिटी है और ये अपने हायर डिसीजंस दे सकती है। तो अगर आपसे पूछा जाए whether ITAT can accept the additional evidence, answer should be yes as per NTPC. बिल्कुल एडिशनल एविडेंस एक्सेप्ट कर सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाई कोर्ट से रिलेटेड, ये भी हाई कोर्ट से रिलेटेड है। रजिस्टर में जाइए, रजिस्टर में लिखिए refer the following cases from notes. Register में जाइए, रजिस्टर में जाके लिखिए refer the following cases from the notes, refer the following cases from the notes.
Point number one, can ITAT review its own order? Answer is no. CIT versus Ernest Exports. यहाँ पे आप पेज नंबर डाल दीजिएगा। ये एक लाइन में डिसीजन है, जब आप पढ़ते रहेंगे। Can ITAT recall its own order? Yes. Lachman Das Hingwala. Can additional evidence be accepted by ITAT not raised before CIT appeal? Yes. NTPC, National Thermal Power Company, इसका शेयर लिस्टेड भी है। Done sir.
ITAT game over. Appeal में हमने चालू किया था 246 ए से लेकर के और हम पहुंच गए हैं कहां साहब, आगे तक, हाई कोर्ट के मैटर तक के हम लोग आगे आ गए हैं sir. Next is appeal to high court. जरा ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको सबसे पहले याद दिलाता हूं कि सर सबसे पहली अपीलेट अथॉरिटी कौन? बिल्कुल सही जवाब सर सीआईटी अपील। दूसरी अपीलेट अथॉरिटी कौन? बिल्कुल सही जवाब सर आईटीएटी। तीसरी अपीलेट अथॉरिटी कौन? High court. पहला पॉइंट, हाई कोर्ट में तभी जा सकते हैं when it is a question of law. मतलब अगर मैं स्टेज वाइज देखूं तो सबसे पहले जब एप्लीकेशन किया जाता है वो हाई कोर्ट के अंदर में एप्लीकेशन किया जाता है, and that application high court first see whether it a question of law involve और नॉट. सीधी बात, अगर क्वेश्चन ऑफ लॉ इन्वॉल्व होगा तो दूसरा स्टेप बनता है कि हाई हाई कोर्ट क्या करेगा, खुद उस क्वेश्चन ऑफ लॉ को सबसे पहले फ्रेम करेगा। मतलब ऐसा नहीं होता कि आपने हाई कोर्ट के अंदर में गए, एप्लीकेशन दिया और दूसरे दिन तारीख आ गई और आपका केस चालू हो गया। आ आ आ आ आ आप सबसे पहले जाते हो, आपको सबसे पहले यह देखना होता है जुरिस्डिक्शनल हाई कोर्ट आपका कौन सा बनता है। हाँ, ये क्वेश्चन अराइज होता है। जैसे अगर मैं बात करूं मुंबई और पुणे की, ठीक है, और मान लीजिए केस है लोनावला के अंदर में, place between Mumbai and Pune, तो सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा कि इनको कौन सा जुरिस्डिक्शनल हाई कोर्ट मिलता है, राइट। ये केस कहां फॉल होता है, इसके जुरिस्डिक्शन होते हैं जो हाई कोर्ट ही बताता है खुद ही, राइट। तो वहां का आपको जुरिस्डिक्शन चेक करना होगा, जुरिस्डिक्शन चेक करके आपको वहां जाना होगा। याद रखें, अब आप कोर्ट में जा रहे हैं, अब आपको फॉर्म नंबर 35, 36 जैसी चीजें याद रखने की जरूरत नहीं है। हाई कोर्ट के अपने खुद के फॉर्म होंगे, हाई कोर्ट की अपनी खुद की फीस होगी और जो हर हाई कोर्ट की बदल सकती है, इसलिए आपको कोई एक फीस या फॉर्म याद रखने की जरूरत नहीं। दूसरी बात, अब आप इनकम टैक्स एक्ट के अंदर नहीं है, code of civil procedure act के अंदर में है। यह बात भी आपको याद रखनी होगी जब आप हाई कोर्ट के अंदर में जा रहे हैं। कोई टाइम लिमिट नहीं होगी, जैसे you know 1 year 4 year, ऐसे कोई टाइम लिमिट नहीं होगी क्योंकि आप कोर्ट में है और सनी पाजी का डायलॉग है तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तो कोई ऐसा मैक्सिमम टाइम लिमिट नहीं दी है कोर्ट के डिसाइड करने के लिए। आप कोर्ट की बात कर रहे हैं सर, ये बात याद रखिएगा। अच्छा जी सर, सर मुझे एक बात बताइए, हाई कोर्ट में जाने के लिए कितने दिन का टाइम लिमिट दिया है? सर 120 डेज। 120 डेज के अंदर में आप हाई कोर्ट के अंदर में जा सकते हैं और हाई कोर्ट में जाके अपनी एप्लीकेशन दे सकते हैं। पहले स्टेज में वो ये देखेंगे कि क्या क्वेश्चन ऑफ लॉ इन्वॉल्व है। अगर क्वेश्चन ऑफ लॉ इन्वॉल्व है तो दूसरे केस में वो ये देखेंगे कि क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या बनाना है जिसके ऊपर डिसीजन होना चाहिए। आप कई क्वेश्चन लिख करके दे दें आपके हिसाब से, क्योंकि आप नहीं लिख के देते, ये एडवोकेट लिख करके देता है कि इसमें एग्जैक्टली क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या है।
Getting it और नॉट? और हाई कोर्ट चेक करता है कि हाँ ये सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ है या नहीं है, और उसके बेसिस पे फैक्ट्स चेक करके आपको क्या किया जाता है, डिसीजन दिया जाता है। आइए समझते हैं। 260 A appeal to High Court. An appeal shall lie to High Court from every order passed by the appellate tribunal if High Court is satisfied that the case involves a substantial question of law. तो हाई कोर्ट तभी इस केस को एक्सेप्ट करेगा जब ये सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ है। अगर ये सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ नहीं है तो केस एक्सेप्टेंस में नहीं आएगा। स्टॉप। यहां पे एक डाला था, ओके लिख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने एक क्वेश्चन अपने पुराने बुक में रखा था, इस बुक में मैंने हटा दिया है। सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या है इस बारे में हम लोगों ने you know एक वर्ड डाला था, बट ठीक है हम उसके ऊपर वर्क करते हैं। सबसे पहली बात, an appeal shall lie to high court from every order passed by passed in appeal by the appellate tribunal if the high court is satisfied that the case involved is a substantial question of law. Subsection 2, commissioner और असेसी अग्रीव्ड। यहां पे एक पॉइंट मैं आपको समझाना चाहता हूं। आप वर्ड देखिए, वर्ड क्या लिखा है, कमिश्नर। आप जब भी देखेंगे कि you know कोई केस लॉ आप पढ़ेंगे तो उस केस लॉ के अंदर में क्या लिखा होता है आपको पता है, CIT versus this, CIT versus this. क्या सारे केसेस सीआईटी फाइल करता है? Answer is yes. Court में जो भी केस लड़ते लड़े जाते हैं वहां पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट करने का काम करता है कमिश्नर या प्रिंसिपल कमिश्नर। समझ में आई बात? और इसीलिए आपको मैक्सिमम केसेस में सीआईटी वर्सेस समथिंग दिखता है, वो यहां पे आपको देखने को मिल सकता है। The commissioner or the assessee aggrieved by the order passed by the appellate tribunal may file an appeal to High Court and such appeal shall be filed within 120 days from the date on which order appeal appealed against this is received by commissioner in the form of memorandum of appeal precisely stating therein the substantial question of law involved. 120 दिन के अंदर जब भी आपको ये पहला ऑर्डर मिल जाए, वहां से 120 दिन के अंदर में आपको आपका अपील फाइल करना है और साथ साथ में एक मेमोरेंडम देना है ये बताते हुए कि आपके हिसाब से सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या बनना चाहिए। जैसा कि मैंने कहा, हालांकि आप नहीं देते, आपके बिहाफ के ऊपर एडवोकेट देता है, वो बैठता है, वो ढूंढता है सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या होना चाहिए। क्योंकि देखिए यही वो पहला स्टेज है। यहां पे अगर आपने क्या कर दिया, एक अच्छा क्वेश्चन फ्रेम नहीं किया या एक ऐसा क्वेश्चन फ्रेम नहीं किया जो अट्रैक्टिव है, जिससे लॉ की दिशा बदल सकती है या एक नया कानून बन सकता है, तो मालूम है क्या होगा, आपका हाईकोर्ट सीधा सीधा आपके मैटर को रेफर कर देगा, रिजेक्ट कर देगा, बोल देगा बेटा चल बेटा तू एक काम कर, निकल यहां से, कोई प्रॉब्लम नहीं, तू निकल यहां से, ये तेरा केस हम नहीं देखेंगे, आईटीएटी ने जो तेरा डिसीजन दे दिया ये डिसीजन कंप्लीट डिसीजन हो गया, काम खत्म। 260A 2A, the High Court may admit an appeal. High Court may admit an appeal after the expiry of 120 days. Another subsection कहता है कि 120 दिन के बाद भी एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो सकती है क्या? इनफैक्ट अगर आप देखोगे कंडोनेशन ऑफ डिले के साथ किसी भी अथॉरिटी के साथ ये एक्सेप्ट हो सकता है। हाई कोर्ट बोलेगा ठीक है, if there was a sufficient reason मैं 120 दिन के बाद भी इसे क्या कर लेता हूं, एक्सेप्ट कर लेता हूं। The High Court may admit an appeal after the expiry of the period of 120 days if it is satisfied that there was a sufficient cause for not filing the same within that period. कोई प्रॉब्लम नहीं है। 260A सबसेक्शन 3 क्या कहता है? सी, अगर हाईकोर्ट को समझ में आ जाता है कि हाँ there is a substantial question of law, तो खुद सेक्शन बोलता है कि हाईकोर्ट अब फ्रेम करेगा कि वो सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या है। ऐसा भी बहुत सारे केसेस में होता है कि आपने मेमोरेंडम लिख करके दिया, बराबर है, तो एक फर्स्ट हियरिंग होता है, फर्स्ट हियरिंग के अंदर में आपको एक्सप्लेन करने का मौका मिलता है, ऐसा नहीं होता कि डायरेक्ट रिजेक्ट कर देते, फिर भी आपको एक मौका मिलता है पूछने का कि एग्जैक्टली आप क्या कहना चाह रहे थे, एग्जैक्टली आपका मैटर क्या था। Where the High Court is satisfied that there is a substantial question of law involved, it shall formulate that question. यानी substantial question of law formulate कौन करेगा? Substantial question of law formulate करेगा हाई कोर्ट, ऐसा सबसेक्शन 3 कहता है। तो सबसेक्शन 1 कहता है कि सर क्वेश्चन ऑफ लॉ है तो हाई कोर्ट में चल जाइए। सबसेक्शन 2 कहता है 120 दिन के अंदर चल जाइए। 2A कहता है कि 120 दिन के बियॉन्ड भी आपका केस एक्सेप्ट हो सकता है if there is a sufficient cause. 3 कहता है कि अगर substantial question of law involve है तो खुद हाई कोर्ट उस सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ को करेगा। अच्छा जी, <coughs> चेक कीजिएगा। The appeal shall be heard only on the question so formulated and respondent shall at the hearing of the appeal be allowed to argue that case does not involve such question. The word देखिए एक बात क्या लिखा है, the respondent shall be at the hearing of the appeal be allowed to argue that the case does not involve such question. Respondent है जो फर्स्ट हियरिंग की जाती है सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ देने के बाद, तो जो रिस्पोंडेंट है अदर पार्टी, इसके पास एक राइट होता है कि ये बोल सकता है कि नहीं नहीं ये वो क्वेश्चन है ही नहीं, ये पूरा का पूरा मैटर ही बदल रहा है, तो वो इसके अगेंस्ट में आर्ग्यू कर सकता है। तो वही लिखा हुआ है वो चीज, the appeal shall be heard only on the question so formulated. जो पहली हियरिंग होगी, जो अपील होगी, उसकी हियरिंग पे बात की जाएगी। एंड द रिस्पोंडेंट, जो दूसरा पर्सन है जिसके अगेंस्ट में केस फाइल हुआ है, the respondent shall at the hearing allowed to argue that case does not involve such question. एक आदमी बोलेगा yes it is a substantial question of law, दूसरा बोलेगा ये वो क्वेश्चन ही नहीं है, मैं I object, I object my lord, ये वो क्वेश्चन ही नहीं है, ये बात पलट रहा है। ऐसी बातें हो सकती है।
However, nothing in the subsection shall deem to take away or abridge the power of court to hear for reason to be recorded the appeal or any other substantial question of law not formulated by it if it is satisfied that the case involves such question. अभी जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला कि ऐसा नहीं होता है, कई बार क्या होता है एडवोकेट को खुद भी नहीं पता होता या उसे आइडिया नहीं होता या वो सही क्वेश्चन फ्रेम नहीं कर पाता। तो ऐसे केस में हाई कोर्ट हियरिंग बुलाता है और पूछता है, हाँ बोलो क्या मैटर था, फिर वो बोलते हैं ये मैटर था, ये बोलते हैं वो मैटर नहीं था। यहाँ पे हाई कोर्ट अपना थॉट दे करके बोलता है देखिए मैटर ये होना चाहिए, आप एक काम कीजिए, आप एक एप्लीकेशन सुधारिए, सुधारी हुई एप्लीकेशन मेरे पास लाइए, फिर एक्सेप्ट करेंगे अपन इस मैटर को। तो कई बार हाई कोर्ट खुद रिकमेंडेशन देता है कि मैटर ये नहीं मैटर ये है, या इस पॉइंट के ऊपर आपने क्या करना चाहिए, झगड़ना चाहिए। तो इस बारे में कई बार ये डिसीजन हो सकता है, ऐसा एक पावर आपको दिया हुआ है सबसेक्शन 4 के अंदर में। अच्छा जी सर, सबसेक्शन 6 क्या कहता है? सबसेक्शन 6 कहता है, सॉरी 5, सबसेक्शन 5 कहता है कि जो भी फिर वो क्वेश्चन आया उसके बाद में अलग-अलग हियरिंग होगी, हियरिंग पोस्टपोन की जाएगी जैसा भी जो भी लगता है, और उसके बाद हाई कोर्ट अपना डिसीजन देगा उस मैटर के ऊपर। The high court shall decide the question of law so formulated and deliver such judgment thereon containing the grounds on which the decision is founded and may award such cause at it deem fit. तो हाई कोर्ट क्या करेगा, पूरा मैटर सुनेगा, पूरे मैटर को अंडरस्टैंड करेगा और मैटर को अंडरस्टैंड करने के बाद वो फाइनली अपना डिसीजन सुनाएगा और अवार्ड करेगा वो कॉस्ट जो उसको लगता है। मतलब फाइनली जो, अ, डिसीजन उसको लगता है वो देगा, अवार्ड कर देगा और अपना डिसीजन क्लोज कर देगा। एक बात आपने देखी, यहाँ पे ये नहीं लिखा कि कितने टाइम में, उसने ये बोला कि हाई कोर्ट सुनेगा मैटर, अपना डिसीजन दे देगा, अवार्ड दे देगा, कॉस्ट डिटरमाइन कर देगा, सब बराबर है, ये नहीं बताया कितने टाइम में, तारीख पे तारीख। Subsection 6, the High Court may determine any issue which has not been determined appellate tribunal. High Court का एक एडिशनल पावर, वो हम उस मैटर पे भी जा सकते हैं जो मैटर ट्रिब्यूनल ने डिसाइड नहीं किया। मतलब ये हाई कोर्ट का एक एडिशनल पावर है जो यहाँ पे वो बात कर रहे हैं। हाई कोर्ट वो मैटर डिसाइड कर सकता है जो मैटर ट्रिब्यूनल ने डिसाइड ही नहीं किया। Which has not been determined by tribunal. Understand इस लाइन का मीनिंग क्या है, which has not been determined by tribunal, इसका मीनिंग क्या है? It was raised before tribunal but not decided. Not determined word लिखा है वहां पे, जिसका मतलब है कि हमने रेज तो किया था आईटीएटी के सामने, लेकिन आईटीएटी ने वो मैटर क्या नहीं किया, हर्ड नहीं किया, इसलिए भी हम हाई कोर्ट में आ गए। तो वो मैटर भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे रेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा है, the high court may determine any issue which has not been determined by appellate tribunal और has been wrongly determined by appellate tribunal by reason of such decision on the question of law as is referred to in subsection 1। वो मैटर फिर भी क्या होना चाहिए, सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ होना चाहिए, अगर ये हाई कोर्ट ने डिसाइड ही नहीं किया या फिर रॉन्गली डिसाइड किया। रॉन्गली डिसाइड किया ये कौन डिटरमाइन करेगा, अगेन कोर्ट ही डिसाइड करेगा कि ये राइटली डिटरमाइंड था या रॉन्गली डिटरमाइंड था, ये भी कोर्ट ही डिसाइड करेगा।
सब सेक्शन 7 जो मैं कह रहा था code of civil procedure apply करता है। As otherwise provide, save as otherwise provided, the provision of the Code of Civil Procedure 1908 relating to the appeal to High Court shall as far as may be apply in case of appeal under this section. तो सर जब भी आप यहाँ पे करेंगे तो आ, आपको code of civil procedure apply करेगा। ये बड़ा होके क्या बन सकता है, एमसीक्यू बन सकता है साहब। ये सातों सब सेक्शन एक बार फटाफट पढ़िए। Done sir, okay sir. चलिए, हाईकोर्ट से रिलेटेड हमें दो केस पढ़ने होंगे। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट केस बनता है मेघालय स्टील्स का। नीचे आइए, आई थिंक सबसे पहला ही रेलेवेंट केस है Meghalaya steel 2015 supreme court judgment. Case क्या था पहले पूरा सुन लीजिए तो आपको समझ में आएगा। सर 80 IAIB इसके अंदर में सब्सिडीज आपको अलाउड होती है अगेंस्ट द स्पेसिफाइड बिजनेस। अब ये जो सब्सिडी थी इसको डिसअलाउ कर दिया गया था, सब्सिडी थी इसे डिसअलाउ कर दिया था। केस गया हाई कोर्ट के अंदर में और जो भी डिसाइडेड टाइम था लॉयर इस टाइम के अंदर में पहुंच नहीं पाए, लॉयर जो थे वो टाइम के अंदर में पहुंच नहीं पाए। अब हाई कोर्ट ने क्या किया, लॉयर सिंस टाइम पे नहीं पहुंच पाए तो क्या कर दिया, अपना डिसीजन पास कर दिया, एक्स पार्टी डिसीजन पास करके मैटर एंड कर दिया। ये मैटर सुप्रीम कोर्ट में गया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि बॉस यहां पे प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस तो दिया ही नहीं गया है, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस दिया ही नहीं गया है, तो ये तो सही नहीं है। दूसरी बात, हाँ अगर मान लीजिए प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस दे करके कुछ यू नो एडिशनल डिसीजन लिए जाते, एडिशनल ग्राउंड ऑफ डिसीजन लिए जाते, तब ये वैलिड होता। समझते हैं केस क्या था पूरा। Does the High Court have inherent power to review an earlier order passed on merits? क्या हाई कोर्ट के पास एक इनहेरेंट पावर है टू रिव्यू? याद होगा तो रिव्यू का पावर आईटी एटी के पास नहीं था। रिकॉल का पावर तो सर दोनों के पास है। आप एक बात समझिए, रिव्यू का पावर है क्या, रिव्यू का पावर है या नहीं है, इस बारे में मेघालय स्टील्स का केस आया, बड़ा जबरदस्त केस, वर्ड देखिएगा। In this case, High Court has considered whether deduction is allowable under 80 IB on transport subsidy and interest subsidy and on the central excise duty refund received by the assessee. Finally, after stating that two substantial question of law arose in 260, the High Court proceed to answer the two question. Against this judgment, assessee filed a review petition upon the divisional bench of High Court, recalls its entire order for adjudication on the ground that it has not formulated the substantial question of law before hearing the appeal and has not invited the parties to have their say in the matter, which amount to denial of opportunity of effective hearing. समझ में आई बात? तो sir opportunity of, since lawyer was delayed तो उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। The Supreme Court observed that there is nothing in Article 226 of the Constitution to preclude the High Court from exercising the power of review, which is inherent in every court of plenary jurisdiction to prevent miscarriage of justice or to correct grave or palpable error committed by it. In this case, High Court has entertained the second petition since the interested parties were not given an effective opportunity of being heard. पहली बार उनको टाइम दिया था, वो आए नहीं, हाई कोर्ट ने क्या कर दिया था, हाई कोर्ट ने अपना डिसीजन दे दिया था। फिर मैटर डिविजनल बेंच के पास गया, डिविजनल बेंच ने बोला कि सिंस पहली बार अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड नहीं मिली है, हम केस को सुनेंगे, रिव्यू कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। पहला डिसीजन आपने दे दिया, अब रिव्यू कर सकता है क्या वापस हाई कोर्ट? सिंस पहली बार अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड नहीं मिली थी, अब रिव्यू किया, वैलिड है। 266 ऑफ द आर्टिकल भी यही कहता है। High Court has exercised inherent power of review. It was held that under 260A subsection 7 does not curtail or restrict the provision of Code of Civil Procedure as said in section only states that all proviso would apply qua appeal in Code of Civil Procedure would apply to appeal under 260A. Sir, क्या ये इतने भारी भारी वर्ड, इतने आर्टिकल, ये सब याद रखने की जरूरत है? आंसर इज नो। सवाल इतना सा आएगा, whether High Court has their power to रिव्यू आपने लिखना है as per Meghalaya Steel, answer is yes, game over. आपको ऐसे क्वेश्चन दिखेंगे आगे तो आपको क्या लिखना होगा, आपको 260A लिखना होगा, रीड विथ मेघालय स्टील लिखना होगा, आंसर खत्म। ये सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए है कि केस क्या था और केस क्या है। So inherent power of review है क्या, एग्जाम से पहले पढ़ना है, यहाँ पे लिख दो यस, इतना सा पेज पढ़ने की जरूरत नहीं। रिकॉल है, बिल्कुल रिकॉल भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक और केस यहां पे दिखेगा आपको, सीआईटी वर्सेस सुब्रोतो रॉय 2016। क्या हाईकोर्ट के पास रिकॉल का पावर है? देखिए 260, अभी जब हमने आर्टिकल मेघालय स्टील भी पढ़ा तो वहां पे हम लोगों ने क्या पढ़ा कि बॉस कोर्ट के पास वो हर एक पावर होता है ताकि किसी भी तरीके का जजमेंट ग्रेव ना हो या पल्पेबल ना हो, और इसी के लिए रिव्यू का अगर पावर है तो रिकॉल का पावर तो डेफिनेटली है। Can High Court exercise its inherent power to recall its order by exercising the jurisdiction under 260 A subsection 7? The apex court noted that the assessee had participated in hearing of the appeal before High Court, which is apparent from various part of the order, and, and यहाँ पे लिखिए and yes there is power to recall. ITAT review no, recall yes, High Court review yes, recall yes, game over. Spinacom, इस केस पे आइए, 2018 सुप्रीम कोर्ट जजमेंट क्या था केस में, सुनिए सर। असेसी ने हाई कोर्ट के अंदर में एक एप्लीकेशन की, this application was apparently delayed by more than 400 days. क्या ये application, delayed application high court accept कर सकता है? No doubt delayed application accept कर सकता है, बट 439 डेज या more than 400 days to be more precise, क्या ये सफिशिएंट नंबर ऑफ डेज थे या नहीं थे, इस बारे में एक डिसीजन था। स्पाइनाकॉम क्या कहता है देखते हैं। Whether delay in filing an appeal can be condoned where the stated reason for delay in pursuance to the alternate remedy by filing an application before ITAT for rectification of mistake apparent from record. Sir, assessee ने ITAT चूज किया था रेक्टिफिकेशन के लिए और उसके कारण लेट हुआ और इसके कारण आपको हाईकोर्ट में एप्लीकेशन देने के लिए लेट हो गया, क्या ये सही है या नहीं है? Decision, the rectification application before ITAT is not alternative remedy for filing an appeal before High Court. Point number one. Point number two, ये तो वैसे भी सीधी सी बात है, आप, अ, यू नो, अ, हाई कोर्ट के अगेंस्ट में आप आईटीएटी में जाने की बात कर रहे हैं तो ये लॉजिकल नहीं है। Supreme Court held that application before ITAT is for rectifying a mistake apparent from record, which is much narrow in scope than appeal before High Court. Supreme Court held that an order of ITAT can be challenged on substantial question of law. Since no satisfactory reason has been provided by appellant for extraordinary delay of 439 days in filing the appeal, the Supreme Court dismissed the application for condonation of delay. तो सर कंडोनेशन ऑफ डिले हो सकता है हाई कोर्ट द्वारा, बट यू नो आप इसलिए कंडोनेशन मांग रहे हैं ताकि आप हाई कोर्ट में जाकर के क्या कर सके, अपना केस लड़ सके, तो ये लॉजिकल पॉइंट नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला इतना डिले एक्सेप्टेबल डिले नहीं है। Samsung India Electronics Private Limited versus DCIT 2014 judgment. अच्छा जजमेंट है, जरा जजमेंट सुनिए। याद होगा तो आपको हम लोगों ने पढ़ा था 148, 148 पढ़ते हुए हम लोग पढ़ रहे थे यू नो इनकम एस्केपिंग असेसमेंट। इनकम एस्केपिंग असेसमेंट के अंदर में जीके एंड ड्राइव शाफ्ट का एक केस था जो आपको बोलता था कि आपको स्टेप बाय स्टेप ही जाना है, आप डायरेक्ट जंप नहीं कर सकते। याद आ रहा है आपको कुछ? ये केस सैमसंग इंडिया के अंदर में भी प्रूव हुआ, चेक कीजिए। Can assessee objecting the reassessment notice issued under 148 directly approach to High Court? यानी अगर असेसी को 148 के अगेंस्ट में, अगर 148 उसको पसंद नहीं आ रहा है इनकम एस्केपिंग असेसमेंट, तो क्या वो डायरेक्टली हाई कोर्ट को अप्रोच कर सकता है in the normal course contending that such reassessment proceeding are apparently unjustified and illegal? क्या आप डायरेक्टली हाई कोर्ट में जा सकते हो 148 के खिलाफ? जीके एंड ड्राइव शाफ्ट ऐसा करने नहीं देगा। The High Court held that it will not be appropriate and proper in the fact present case to permit and allow the petitioner to bypass and forgo the procedure laid down by Supreme Court in GK and Drive Shaft, since the said procedure has been almost universally followed and helped the cut down litigation and crystallize the issue if and when the question comes upon the court. तो वो कहता है नहीं साहब, नहीं हो सकता, आप डायरेक्टली 148 के अगेंस्ट में हाई कोर्ट में नहीं आ सकते क्योंकि एक प्रोसीजर दी है आप लोग को और इस प्रोसीजर को फॉलो कीजिए ताकि लिमिट, लिटिगेशंस कम हो जाए। आईटीएटी या सीआईटी अपील लाया ही इसीलिए गया था ताकि क्या हो, कोर्ट में केसेस कंपाइल ना हो और कोर्ट में जो केसेस आए वो बहुत क्रिस्टलाइज होकर के आए। अब अगर मैटर आप क्या डायरेक्टली हाई कोर्ट के अंदर में अलाउ कर देंगे तो it will create a mockery of law, hence not allowed.
सेक्शन 260 बी, चलिए ये देखिए प्रोसीजरल पार्ट है, ये वाले सेक्शंस अगर आप याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा, बट स्टिल दिया तो हमें पढ़ना है। ये पर्टिकुलर सेक्शन कहता है कि हाई कोर्ट के सामने जो डिसीजन लिए जाएंगे या हाई कोर्ट में जो जजेस होंगे, ये कितने जजेस होने चाहिए डिसीजन लेने के लिए। Where an appeal has been filed before High Court under 268 shall be heard by a bench of not less than 2 judges of High Court. तो जब भी कोई केस 260A के अंदर रेफर किया जाएगा which involves a substantial question of law, इसे एटलीस्ट दो जज मिल करके देखेंगे and decided in accordance with the opinion of जज ऑफ मेजॉरिटी, और इसे मेजॉरिटी के बेसिस पे डील किया जाएगा। If any of such judge, ठीक है, where there is no majority, the judge shall state the point of law upon which they differ and the case then shall be heard upon that point only by one or more of the other judge of High Court. अगर मान लीजिए ये दोनों जज अलग-अलग जा रहे हैं तो ऐसे केसेस में एक तीसरा जज जो होगा हाई कोर्ट का, उसके सामने case point to point refer basis पे दिया जाएगा and then the matter shall be decided accordingly on the opinion of majority. वही बात लिखी हुई है सर, एटलीस्ट दो जजेस ने आपका केस सुनना है, दो जजेस एक साथ मेजोरिटी पे डिसीजन लेंगे, नहीं ले पाए तीसरे जज को मैटर रेफर किया जाएगा पॉइंट टू पॉइंट बेसिस पे। वही प्रेसिडेंट वाला केस आईटीएटी में प्रेसिडेंट को रेफर किया जाएगा, यहाँ पे तीसरा हाई कोर्ट के जज को रेफर किया जाएगा और उसके साथ पॉइंट टू पॉइंट बेसिस पे रेफर किया जाएगा and then the decision will be taken by majority. Section 260 B. Effect to the decision of high court और सुप्रीम कोर्ट, याद दिलाता हूं ये हमने कहां पढ़ा है, बहुत अच्छी चीज बताता हूं, याद करो। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, लेट्स सी, लेट्स सी कोई डिसीजन एओ ने डिसअलाउ कर दिया था, हाई कोर्ट ने इसे अलाउ कर दिया। अब क्या असेसमेंट हाई कोर्ट कंप्लीट करेगा या सुप्रीम कोर्ट कंप्लीट करेगा? क्या असेसमेंट हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट कंप्लीट करेगा? ना, असेसमेंट हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट कंप्लीट नहीं करेगा। असेसमेंट कौन कंप्लीट करेगा? एओ। तो एओ को क्या करना होगा? इसका इफेक्ट देना होगा जो डिसीजन आया है हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का, याद आ रहा है? तो ऐसे केसेस में एओ कब तक के करेगा इसका टाइम लिमिट सेक्शन 153 में लिखा था बाबू, 153 में आपको लिखा था टाइम लिमिट। एक मिनट के लिए जाइए जरा, जरा चैप्टर के अंदर में जाइए, आपके 153 में अपील चैप्टर के अंदर में जाइए, time limit to complete the appeal में जाइए, 153 में जाइए, 153 में जा करके जरा देखिएगा 153 5 या 6 में से कौन सा सबसेक्शन लगेगा, जरा जा करके देखिए। वहां पे हमने बताया था कि जब हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन देता है उसके बाद एओ को टाइम लिमिट मिलता है अपना केस खत्म करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए। यहां पे वही बताया, 260 बता रहा है कि जब हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन दे देगा उसके बाद एओ कंप्लीट करेगा। अब एओ कब तक कंप्लीट करेगा ये लिखा है 153 के अंदर में। मैंने आपको बोला था ये चीज बताऊंगा, ये एक और वादा पूरा हुआ। Where the high court delivers a judgment in any appeal filed before it, effect shall be given by AO. यहां पे लिखिए refer time limit under section 153 passed by it on the basis of certified copy of the judgment. So judgment High Court AO को देगा, अब एओ को उस जजमेंट के बेसिस पे अपना क्या करना होगा, असेसमेंट कंप्लीट करना होगा और फाइनल ऑर्डर निकालना होगा। ये फाइनल ऑर्डर कब तक निकलेगा, ये 153 के अंदर में लिखा है, जाकर के देख लीजिएगा आप लोग इफेक्ट ऑफ एनी जजमेंट में। Section 261 appeal to Supreme Court. Appeal to Supreme Court, क्या सुप्रीम कोर्ट में अपील किया जा सकता है? यस, जब हाई कोर्ट सर्टिफाई कर दे it as fit for the purpose of Supreme Court. अगर हाई कोर्ट इसे fit for the purpose of Supreme Court नहीं करता तो ये केस सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकता। सुप्रीम कोर्ट में जाने के लिए सर केस में बहुत बड़ा इशू इन्वॉल्व होना चाहिए, ह्यूज मनी इन्वॉल्व होना चाहिए, आपके पास इतना पेशेंस लेवल होना चाहिए, इतना टाइम होना चाहिए, तब जाकर के आप मैटर सुप्रीम कोर्ट में लेके जाते हैं। लॉजिकली हर मैटर सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाता, ये बात आप समझ के चलिए। An appeal shall lie to Supreme Court against any judgment of High Court delivered in any case where High Court certified fit for the purpose of appeal to Supreme Court. जब हाई कोर्ट ये बात कह दे कि हाँ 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 ये फिट है, बिल्कुल आप तब जा सकते हो। 262 कहता है सुप्रीम कोर्ट के सामने हियरिंग किस तरीके से होगी। The Supreme Court shall after hearing the petitioner and the respondent pass an order deciding the question of law. The cost of such appeal shall be at the decision of Supreme Court. The AO will give effect to the order of Supreme Court on the basis of certified order of judgment. यहां लिखिए refer the time limit to complete assessment under section 153. 153 में जब जाएंगे वहां पे देख लीजिएगा हमने लिखा हुआ है, लगे तो तुरंत चल जाओ दो मिनट के अंदर में।
डन सर, बढ़ते हैं आगे। 268A, इस सेक्शन के पीछे का हिस्ट्री आपको मजा दे देगा साहब। सेक्शन क्या है पहले बात सुनिए सर। असेसी अग्रीव्ड फील करता है वो हायर अथॉरिटीज के पास जा सकता है, be it high court, be it supreme court, be it IT AT, बराबर है। तो जब भी अथॉरिटी, अथॉरिटी मतलब कौन, CIT appeal is also authority, अगर आपको याद हो तो वहां तक की बात नहीं कर रहे हम, बात कर रहे हैं आईटीएटी, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की। तो चलिए अब क्या होता है, असेसी अगर अग्रीव्ड फील करता है वो तो खैर जा ही सकता है, आईटीएटी में जा सकता है, हाई कोर्ट में जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। कई बार क्या हो जाता था, डिपार्टमेंट मैटर अपने ईगो पे ले लेता था। ध्यान से सुनिएगा, बड़ा मजा आएगा इसकी हिस्ट्री सुन करके कि क्यों ये सेक्शन आया और इस सेक्शन के वर्डिंग्स जो आए अलग लेवल का केस सर। तो केस ऐसा था कि आ, सबसे पहले तो असेसी कभी भी जा सकता है, डिपार्टमेंट भी क्या करता था, उठे सुटे केस फाइल कर देता था। अब केस डिपार्टमेंट लड़ रहा है मतलब पैसा किसका जा रहा है, tax payers money, income tax department का पैसा जा रहा है, और केसेस ज्यादा न बढ़े इसलिए क्या किया गया, एक सेक्शन को लाया गया, सेक्शन 268A, और इस सेक्शन में कहा गया कि डिपार्टमेंट एक सर्क्यूलर निकाल करके हर बार एक लिमिट बता सकता है कि अगर मैटर इतने लिमिट के ऊपर होगा तो ही डिपार्टमेंट केस फाइल करेगा, नहीं तो डिपार्टमेंट केस फाइल नहीं करेगा। मतलब डिपार्टमेंट कब केस फाइल करेगा इसकी एक लिमिट लगा दी गई 268A के तहत पावर देके, और हर साल ऑलमोस्ट एक सर्कुलर निकलता है जो बताता है कि इससे ऊपर का अगर मैटर होगा तो ही डिपार्टमेंट आईटीएटी, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा, राइट। जैसे पिछले साल की अगर हम मॉनेटरी लिमिट की बात करें तो आईटीएटी का मॉनेटरी लिमिट था 50 लाख, मतलब अगर मैटर 50 लाख के ऊपर है तो ही डिपार्टमेंट आईटीएटी में जाएगा, मैटर 1 करोड़ के ऊपर है तो ही हम हाई कोर्ट में जाएंगे, और मैटर 2 करोड़ के ऊपर है तो ही हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। ये सर्कुलर था, डिपार्टमेंट का सर्कुलर था। अब एक बार खुद डिपार्टमेंट को ये सेक्शन बैकफायर हुआ, मैं आपको बताता हूं कैसे।
बर्जर पेंट्स, यस, ये वो एक ऐसा ऐतिहासिक केस है जिसने इस सेक्शन के आगे के वर्डिंग्स बदल दिए। जब आप सबसेक्शन 3 पढ़ेंगे तब आपको ये मजा आएगा केस के बारे में। दो यहाँ पे वो केस रेफर्ड नहीं है बट मैं आपको बताता हूँ। बर्जर पेंट्स एक ऐसा केस था। बर्जर पेंट्स के अंदर में क्या हुआ सर सुनिएगा। बर्जर पेंट्स के अंदर में आ, एक गलत मैटर को allowance मिल गया। मैटर था 90 लैक्स का। मैटर कितने का था? 90 लैक्स का मैटर था और उस टाइम उस साल के लिए सर्कुलर लिमिट थी 1 करोड़ रुपीस। एक गलत डिडक्शन मिल गया। 90 लाख रुपीस का जो लिमिट था इसका गलत डिडक्शन मिल गया। डिपार्टमेंट कहां नहीं जा पाया, हायर अथॉरिटीज के पास नहीं जा पाया, क्योंकि उस साल की लिमिट थी 1 करोड़। इन फ्यूचर इन फ्यूचर ये लिमिट बढ़ गई, इन फ्यूचर ये लिमिट बढ़ गई, एक अच्छा सब्सटैंशियल अमाउंट पे पहुंच गई। डिपार्टमेंट अब हाई कोर्ट के अंदर में गया क्योंकि अब ये 1 करोड़ की लिमिट को क्रॉस कर चुके थे। डिपार्टमेंट अब you know high court के अंदर में गया, हाई कोर्ट ने केस लेने से मना कर दिया। जब पूछा गया क्यों, तो उन्होंने कहा जब पहले आप पहले साल सेम केस था तब आपने इसको एक्सेप्ट कर लिया, और अब जब नेक्स्ट केस में अमाउंट इंक्रीज हो गई तब आप आ गए, लेकिन ये लॉ के अगेंस्ट में है। पहली बार जब तुमने इसे एक्सेप्ट कर लिया और इसके अगेंस्ट में केस फाइल नहीं किया तभी तुमने हार मान ली, एक्सेप्ट कर लिया और असेसी का व्यू एक्सेप्ट कर लिया आपने, और जब आपने असेसी का व्यू एक्सेप्ट कर लिया तो बात खत्म हो गई। फिर इस साल आकर के आप ये नहीं बोल सकते कि नहीं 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 हम अपना व्यू बदलना चाहते हैं। ये एक ऐसा केस था जहां डिपार्टमेंट को खुद उनके आंग पे आ गई ऐसा एक मॉनेटरी लिमिट डालना। इसी के लिए सबसेक्शन 3 इंसर्ट किया गया जहां उनको बोला गया कि मॉनेटरी लिमिट हम प्रोवाइड करेंगे, but case to case basis के ऊपर अगर आपको लगता है कि हाँ इसमें मेरिट है तो ऐसे केसेस में फिर ये मॉनेटरी लिमिट हटा करके क्या किया जाएगा, आप केस फाइल कर सकते हैं। And thanks to Berger Paint, otherwise ये लॉ ही नहीं बनता। क्योंकि देखिए डिपार्टमेंट का ऑब्जेक्टिव है जहां पे टैक्स की चोरी हुई है वहां टैक्स की चोरी हुई है। डिपार्टमेंट कितना भी सामने जाके बोलते अरे सर उस टाइम हम हार नहीं माने थे पर हमारी जुडिशरी हमें आने नहीं दे रही थी आगे। हाई कोर्ट क्या बोलेगा, तो वो जुडिशरी से लड़ना ये तुम्हारा मैटर है, पर पिछले साल तुमने कंटेंट नहीं किया तो इस साल तुम कंटेंट मत करो, जो एकदम लॉजिकल था, कोर्ट कहीं गलत नहीं था, और इसीलिए इस लॉ को सुधारा भी गया। आइए समझते हैं। Filing of appeal by income tax authority. Income tax authority कब अपील फाइल कर सकती है, इसके ऊपर एक लिमिट आ सकता है। The board may from time to time issue order, instruction, direction to other income tax authority. Order, instruction, direction सीधे शब्दों में circular. Fixing such monetary limit as it deemed fit for the purpose of regulating the filing of appeal by income tax authority under the provision of this chapter. तो क्या किया जा सकता है, एक मॉनेटरी लिमिट ठहराई जा सकती है पिछले साल तक की, मतलब इस साल तक की, क्योंकि इस साल के अभी तक के कोई फ्रेश मॉनेटरी लिमिट नहीं आई है। अगर कोई फ्रेश मॉनेटरी लिमिट आती है तो आपको पता है कि सर मैं क्या करूंगा, मैं मेरे इंस्टा पे अपडेट कर दूंगा, टेलीग्राम पे डाल दूंगा, या फिर आपको अमेंडमेंट लेक्चर के अंदर में कवर कर दूंगा। वैसे भी आपको ये मॉनेटरी लिमिट याद रखने की जरूरत नहीं होती, बस आपके नॉलेज पर्पज के लिए कर सकते हैं।
268A subsection 2, where in pursuance to order, instruction, direction or issued under subsection 1 and income tax authority has not filed any appeal or issue in case of assessee for assessment year, it shall not preclude such authority from filing an appeal on the same issue in case of same assessee for other assessment year or by other assessee for the same or other assessment year. याद आ रहा है बर्जर पेंट्स, आपने पहले फाइल नहीं किया इसका मतलब ये नहीं आप बाद में फाइल नहीं कर पाएंगे, लॉ लिख दिया बाद में फाइल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। Notwithstanding, no appeal has been filed by income tax authority pursuant to the order, instruction, direction. It shall not be lawful for an assessee being in a party in any appeal to contend that income tax authority has acquiesced in the decision on the dispute issue not by filing an appeal. ध्यान से सुनिएगा, केस किसका था? बर्जर पेंट्स। जस्ट बिकॉज किसी डायरेक्शन, किसी सर्कुलर के कारण हम लोग केस फाइल नहीं किए, इसका ये कहीं पे भी मतलब नहीं होगा कि हमने हार मान ली है और हम अब क्या नहीं करेंगे, केस फाइल नहीं कर सकेंगे। It shall not be lawful for an assessee being a party to appeal to contend that income tax authority has acquiesced in the decision on the dispute issued by not filing an appeal in any case. इसका ये मतलब नहीं होगा कि इनकम टैक्स हार मान गया है और उसने पिछले बार अपील नहीं की तो इस बार का वो हक खो चुका है। Berger Paints. The appellate tribunal or court hearing such appeal shall have regards to the order instruction issued and under which appeal was filed or not filed in respect of any cases. Sir, the appellate tribunal or court hearing such appeal shall have regards to the order or instruction. यानी कोर्ट के ऊपर भी ये जिम्मेदारी है, कोई भी केस एक्सेप्ट करने से पहले आपको भी देखना होगा कि ये मॉनेटरी लिमिट में है या नहीं है और अकॉर्डिंगली आपको भी एक्सेप्ट करना होगा। Every order instruction which has issued by the board fixing the monetary limit shall deem to have been issued under subsection 1 and the provisions of subsection 2, 3 and 4 shall apply accordingly. Board ने जब भी ऐसा कोई ऑर्डर निकाला ये मान लिया जाएगा सबसेक्शन 1 के अंदर में लाया गया। और ऐसा डालना इसलिए भी जरूरी था क्योंकि हर साल के लिए लिमिट अलग की जा सकती है, इसीलिए सबसेक्शन 4 डाला कि जब भी हम ऐसा कोई ऑर्डर निकालेंगे ये मान लिया जाएगा ये इसके अंदर में लिमिट दी हुई है। गेम ओवर। तो बर्जर पेंट्स का केस था 268, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सर बिल्कुल काम का नहीं है। 260A नोट्स में जाइए, सेक्शन 260A, 260B, 261, 268A, refer notes.
Is that Jhala? Yes प्रभु, आपको नहीं लगता सारे केसेस कंप्लीट हो गए? ये केस बाकी है अजीत कुमार, सारे केसेस कंप्लीट हो गए, पूरे प्रोविजंस हो गए, एमसीक्यू और क्वेश्चन बाकी है, वो सिर्फ आएंगे और ब्रेक के बाद कर लेंगे साहब। Technically this topic is also over. देखिए सर, थर्टीन लेक्चर्स, थर्टीन लेक्चर्स के अंदर में basic income tax authorities, return filing, assessment procedure, rectification, appeal, समझ में आ रही है आपको बात, along with question, amendments, provisions, case law, सारी चीजें कवर करना है साहब, along with MCQs as well. So done, हम लोग लेते हैं आप एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद आएंगे और कवर करेंगे इन पर्टिकुलर टॉपिक्स को। Done sir, take care. Yes, welcome after the break. आपको पता होगा हम लोगों ने पूरा का पूरा चैप्टर खत्म कर दिया है, कुछ पार्ट बाकी है, कुछ केस बाकी है, वो आकर के खत्म कर लेते हैं, फिर एमसीक्यू सॉल्व कर लेंगे। Spinacom was done, Samsung was done, CIT versus Subroto Roy, Ernest Export done, Ajit Kumar Pitalia versus ITO. अच्छा जी सर, केस बड़ा अच्छा था। केस क्या था सर? केस था कि रेक्टिफिकेशन कब तक हो सकता है? 254 सबसेक्शन 2 के अंदर में आईटीएटी रेक्टिफिकेशन कर सकती है within 6 month from the end of the month in which order was passed. सवाल उठा कि क्या इसके बाद भी मेरिट्स ऑफ द केसेस के बेसिस पे रेक्टिफिकेशन किया जा सकता है, हाँ या हाँ? इस बात का जवाब दिया अजीत कुमार पिटालिया वर्सेस आईटीओ के केस में कि हाँ, मेरिट्स ऑफ द केसेस के बेसिस पे बियॉन्ड 6 मंथ भी किया जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं होगा कि नहीं किया जा सकता। Please check. The appellate tribunal is bound to decide the application on the merits and not on the grounds of limitation. याद कर लीजिए, आईटीएटी को कोई भी केस अगर डिसाइड करना है तो वो मेरिट्स के बेसिस पे डिसाइड करनी चाहिए, ना कि लिमिटेशंस के बेसिस पे कि इतने टाइम लिमिट के अंदर ही करना है। अगर एसएससी के फेवर में होता होगा, बेनिफिशियल टू एसएससी है तो बिल्कुल कर डालो। The order can be passed after expiry of 6 months from the end of the month in which order ought to be rectified was passed. However, application cannot be filed belated. Application has to be filed within 6 months, but decision can be can came beyond 6 months. So, However, application for rectification cannot be belated after 6 months from the end of the month in which order to be rectified was passed. However, order can be passed after the expiry of 6 months. Application within time करना होगा, decision beyond 6 month भी दिया तो एक valid decision होगा, provided ये merits of the cases के basis पे क्या होना चाहिए, decide होना चाहिए। I think all other cases are done. जैसे कि मैंने कहा था, आपकी जो बुक है इसमें मैंने आगे चैप्टर्स के अंदर में क्या रखे हुए हैं, कुछ क्वेश्चन सॉल्व रखे हुए हैं, कुछ क्वेश्चन अनसॉल्व रखे हुए हैं, सो that अगर कोई बच्चा चाहे, आप अगर अपनी you know मेरी बुक किसी को रेफर करते हैं तो वो यहाँ से कॉन्सेप्ट पढ़ सकता है, प्लस क्वेश्चन से बचे हुए सॉल्व क्वेश्चन भी देख सकता है। मैंने इंस्टेड ऑफ एक ही बुक के अंदर में सारे सॉल्व क्वेश्चन देने के बदले दो पार्ट में इसे डिवाइड किया है। एक इसमें कुछ सॉल्व कुछ अनसॉल्व वाला कॉम्बिनेशन रखा है और क्वेश्चन के अंदर में पूरा का पूरा सॉल्व क्वेश्चन रखा है। तो अगर आप कभी भी अपने दोस्त को कह रहे हैं कि बॉस ये बुक ले, ये बुक रेफर कर, तो याद रखिए उसे बोले कि पूरा का पूरा सेट ले along with MCQ and questionnaire, so that you know provisions वो यहां से पढ़ ले एंड क्वेश्चन आंसर बचे हुए सॉल्व्ड क्वेश्चन क्वेश्चनर से कर लें। ये बात आप याद रखिएगा। चलिए एक एक क्वेश्चन उठाते हैं। ये questions again know your examination है, मतलब पास्ट में भी आए हुए हैं, कुछ मैंने सॉल्व रखे हैं, कुछ मैंने अनसॉल्व रखे हुए हैं, ताकि आपको भी पता चल जाए सॉल्व में कितना लिखना होगा, और अनसॉल्व तो हम क्लास में सॉल्व करते ही है। Does the income tax appellate tribunal have the following power? पहला क्वेश्चन डील करता है आईटीएटी के और उसके पावर से। देखते हैं आपके पास ये पावर है क्या, आप आईटीएटी के चीजें डिटरमाइन कर सकते हैं। Power to allow the assessee to urge any ground of appeal which has not raised before commissioner appeals, CIT appeals. बताइए अपीलेट ट्रिब्यूनल आईटीएटी क्या वो केसेस भी हैंडल कर सकता है जो मैटर इसके पहले सीआईटी अपील ने कभी हैंडल ही नहीं किया हो, या सीआईटी अपील के सामने वो मैटर आया ही नहीं था, क्या आईटीएटी इस मैटर को उठा सकता है? आंसर इज यस। यही तो हमने पढ़ा था Supreme Court in National Thermal Power Company case, याद आ रहा है? एनटीपीसी के केस के अंदर में हम लोगों ने सेम चीज देखी थी that assessee has power to urge any ground before ITAT even though that is not came in front of CIT appeal. यहाँ पे जो पावर है एनटीपीसी में के अंदर में दिए हुए या जो आईटीएटी के पावर है, ये बहुत ही वाइड पावर है और इस पावर्स के अंदर में ये कवर किया जाता है। लिखना क्या होगा हमें, हमें नेशनल थर्मल पावर कंपनी का केस लिखना होगा, कुछ प्रोविजन लिखनी होगी कि आईटीएटी ऐसा कर सकता है, additional ground of evidence accept कर सकता है, एंड इस केस को रेस्ट देना होगा। The Supreme Court in National Thermal Power Company, देखिए इस तरीके से आंसर आईसीएआई एक्सपेक्ट करता है। Held that as under under 254 tribunal may after giving both the parties opportunity of being heard pass such order as it deem fit. तो ट्रिब्यूनल 254(1 के अंदर में कहता है कि वो कोई भी ऑर्डर पास कर सकता है। The power of tribunal is not restricted only on the grounds of appeal raised before assessee or the department.
ये लाइन आना चाहिए, भले ये एग्जांपल आप लिखो या ना लिखो, पर ये लाइन तो आना ही चाहिए दैट ITAT do not have just power कि जो मैटर सिर्फ असेसी ने या डिपार्टमेंट ने रेज किया है सीआईटी अपील के सामने हम उतना ही देखें, राइट। <clears throat> ये एग्जाम्पल ये तो हमने एज इट इज वहां से कॉपी किया, आपको लिखना है नहीं लिखना है, ये जरूर लिखना है। There is no reason to restrict the power of tribunal under 254 only to decide the ground which arise from the order of CIT appeal. There is no reason why tribunal should be prevented from considering the question arising in assessment procedure though not raised earlier. In the view that tribunal also has to coin itself to the issue arising out of appeal before CIT appeal, it is not a correct view and tribunal has power to consider any ground raised by assessee or department for the first time before tribunal, although it has not been raised before the lower authority. तो सर याद रखिए ऐसा कोई भी रीजन नहीं है 254 के अंदर में जो रेस्ट्रिक्ट करे ट्रिब्यूनल को इस तरीके का कोई डिसीजन लेने के लिए। सो लोअर अथॉरिटीज के सामने अगर ये मैटर नहीं भी गया होगा तो ट्रिब्यूनल के सामने फर्स्ट टाइम ये मैटर आ सकता है as per NTPC case. In view of the above judgment, ITAT can allow the assessee to urge any ground of appeal which was not raised before him by the Commissioner Income Tax Appeals. Done sir. Question number 2, ITAT से मुकाबले में पावर टू रिव्यू, बताइए क्या ट्रिब्यूनल रिव्यू कर सकता है या नहीं कर सकता? इस बारे में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। रिकॉल कर सकता है, यस। रिव्यू कर सकता है, आंसर इज नो। कौन सा केस था? सीआईटी वर्सेस अर्नेस्ट एक्सपोर्ट्स का केस था जिसमें हमने देखे थे रिव्यू नहीं हो सकता, रिकॉल हो सकता है, लक्ष्मण दास हींग वाला। सो रिव्यू का पावर है, बिल्कुल पावर नहीं है सर। क्या केस लिखना होगा? केस लिखना होगा 254 सबसेक्शन 2 और साथ साथ में पॉसिबल है तो सीआईटी वर्सेस अर्नेस्ट एक्सपोर्ट डाल दीजिए और एंड के अंदर में बता दीजिए ये नहीं हो सकता। ITAT can rectify any mistake apparent from record within 6 months from the end of the month in which order was passed, right? However, an amendment of increasing the liability has to be given a reasonable opportunity of being heard. ITAT can only rectify mistake in its record. However, ITAT cannot review its order. Review is possible only by higher authority. Order of ITAT can be reviewed only by High Court. Therefore, ITAT cannot review its own order. चाहे तो यहाँ पे डाल दीजिए CIT versus Ernest Exports, चाहे तो आप बिल्कुल डाल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
डन सर, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, सॉल्ड 1 में discuss the correctness and otherwise of the following statement with respect to the provisions. An appeal before tribunal cannot be decided in the event of difference of opinion between judicial and accountant member on a particular ground. Look at the number of time this question has been asked. November 11, November 12, May 13, November 15, 4 time asked in the examination this type of question. ITAT cannot decide in the matter of difference of opinion. Come on man. Section 255 को याद कीजिए। बेंच कौन डिसाइड करेगा? प्रेसिडेंट डिसाइड करेगा। याद आ रहा है? बेंच कौन डिसाइड करेगा? प्रेसिडेंट डिसाइड करेगा। बेंच के अंदर में जनरली कौन होंगे? एक जुडिशियल मेंबर होगा, एक अकाउंटेंट मेंबर होगा। स्पेशल बेंच भी किया जा सकता है, पर उसमें एक जुडिशियल और एक अकाउंटेंट तो होना ही चाहिए। डिसीजन मेजॉरिटी से लिया जाएगा। अगर मेजॉरिटी के बीच में कभी भी डिफरेंस है तो ऐसे केस में मैटर किसको रेफर किया जाएगा? प्रेसिडेंट को किया जाएगा on point to point basis and then decision will be taken by majority. तो बताइए ये स्टेटमेंट सही है या नहीं है? Answer is no, this statement is not correct. Answer वैसे ही चालू होता है। This statement is not correct as per section 255, as per section 255, in the event of difference of opinion, right, between the bench ITAT, the matter shall be decided on the basis of majority. In case where members are equally divided, they shall refer on point to point basis to the president and the case shall be referred by president for hearing such point to point with the other member. Such point or point shall be decided in accordance with the opinion of majority of member of tribunal who heard the case, including those who have first heard it. तो ये सीधा सीधा जजमेंट आपके सामने, case over. Point 2, High Court does not have an inherent power of power to review. गलत। मेघालय स्टील रिव्यू पॉसिबल है, अगर पहली बार proper opportunity of being heard नहीं दी गई थी तो रिव्यू पॉसिबल है। सो हाई कोर्ट रिव्यू कर सकता है, रिकॉल भी कर सकता है। आईटीएटी रिव्यू नहीं कर सकता, रिकॉल कर सकता है। हाई कोर्ट दोनों कर सकता है। Supreme Court in Meghalaya Steels as decided. Supreme Court in case of Meghalaya Steels observed that there is nothing in Article 226 of the Constitution preclude a High Court from exercising the power of review, which is inherent in every court, to prevent miscarriage of justice or to correct grave and palpable error committed by it. Therefore, High Court commit any error in his order which violates the law of natural justice, it can review its order. However, as a general rule, no authority can review its order. The High Court cannot review its earlier order if there is no error in the same. High Court भी नहीं कर सकता अगर पहले वाले में एरर नहीं है। हाँ, अगर पहले वाले में एरर है, आपने proper opportunity of being heard नहीं दिया है, तो फिर रिव्यू वाला पावर आ जाता है।
Done sir. अब आते हैं unsolved question, know your exam. Unsolved question, ये वो क्वेश्चन है जो मॉड्यूल में अवेलेबल होंगे या पास्ट एग्जामिनेशंस में पूछे हुए होंगे या प्रैक्टिस मैनुअल के अंदर में होंगे या कुछ अच्छे रेफरेंस बुक के अंदर में होंगे। ये क्वेश्चन यहाँ पे ला लिए हैं। करीब करीब इस चैप्टर के अंदर में हम लोग आठ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जो अलग अलग एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं और अच्छे क्वेश्चन है, राइट। इसके अलावा इस चैप्टर पे और क्वेश्चन होगा, आपको मैं पहले ही बता चुका हूं मालिक किधर जाने का, अपने को क्वेश्चन एयर में जाने का, वहां पे और सॉल्व क्वेश्चन अपने को मिलेंगे, वहां से हम लोग और सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ सॉल्व हमने पहले ही कर लिए, अब आते हैं आगे। SVS Popcorn did not claim twenty lakh in the return of income for the assessment year, which was disallowed in previous assessment year under section 43B. However, the said claim was also not considered by AO during the assessment proceeding on the ground that no revised return was filed. Can assessee now make such claim before appellate authority? बताइए, AO के सामने कोई क्लेम नहीं किया था और अब अपीलेट अथॉरिटी के सामने क्या करना है, हमें कोई क्लेम करना है, तो बताइए क्या ऐसा कोई क्लेम हम लोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते। दो केसेस याद दिलाता हूं। एओ के सामने तो विदाउट रिवाइज रिटर्न कर नहीं सकते as per CIT versus God's India, पर हाँ सीआईटी अपील के सामने कर सकते हो। अपीलेट अथॉरिटी बोला उन्होंने, अपीलेट अथॉरिटी का मतलब है पहला अपीलेट अथॉरिटी। अपीलेट अथॉरिटी के सामने कर सकते हो क्या? हाँ बिल्कुल कर सकते हो, इवन दो आपने एओ के सामने वो नहीं भी किया होगा without filing a revise return. ऐसा कहा गया था सीआईटी वर्सेस पृथ्वी ब्रोकर्स का केस। क्या लिखना होगा आंसर में? सबसे पहले लिखना होगा गॉड्स इंडिया का केस जिसमें एओ के सामने डिनाई करने वाला पॉइंट होगा। दूसरा लिखना होगा सीआईटी वर्सेस पृथ्वी ब्रोकर वाला केस जिसमें बोलना होगा कि हाँ अपीलेट अथॉरिटी के सामने कर सकते हैं। एंड एट द एंड आपको क्या देना होगा? कंक्लूजन देना होगा। आइए फटाफट लिखते हैं क्या आना चाहिए। Please write down the case of SPS popcorn. तो साले नाम भी ऐसे रहते हैं कि क्या बताना sir. Question number one, oblique page number जो भी आप देना चाहें वो। Yes, assessee is entitled to raise additional claims before appellate authority. As per Supreme Court in God's India versus CIT, it was held that Additional claim cannot be made otherwise than by filing a revised return in front of assessing officer, in front of assessing officer. However, this restriction does not apply to additional claim before an appellate authority. The appellate authority have jurisdiction to permit additional claims. It is entirely authorities discretion as held in CIT versus Prithvi Broker and Shareholder. Case याद रख सकते हो, हाईलाइट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Done sir. Problem number 2, can rectification order under 254 be passed by ITAT beyond 6 months from the end of the month in which order ought to be rectified? अभी हम लोगों ने अजीत कुमार का केस पढ़ा था, उस केस में हम लोगों ने यही चीज, यही क्वेश्चन को डील किया था। यानी आप देख सकते हो क्वेश्चन किस तरीके से आपसे पूछे जाते हैं। बिल्कुल जो केस लॉज हुए हैं, रीसेंट केस लॉज हुए हैं, बिल्कुल उसी बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या आईटीएटी 6 मंथ के बियॉन्ड भी रेक्टिफिकेशन कर सकता है क्या? Application has to come within 6 month, rectification can be done beyond 6 month on the basis of merits of the cases और not on the basis of limitation. क्या याद आ रहा है तुमको? बस वही चीज आपको लिखनी है, कुछ नया नहीं लिख रहे हैं आप। आइए लिखते हैं, पूरा का पूरा केस छाप देंगे। बिल्कुल सर, आ जाओ। Problem number 2, the issue is whether rectification order can be passed beyond 6 months from the end of the month in which order ought to be rectified was passed. It was held in Ajit Kumar Pitalia versus ITO that ITAT has to pass the order on the basis of merits and not on the basis of limitation. The order can be passed beyond 6 months from the end of the month in which order sought to be amended was passed. However, application for rectification cannot be filed belatedly after 6 months. लीजिए साहब, पूरा का पूरा वही case as it is word to word आपकी बुक में दिया था, उठा करके डाल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। <coughs> डन है माँ जी, जल्दी से लिख लो।
मैं आपको एक और चीज बता दूं, कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट जब पेन ड्राइव देखता रहता है, गूगल ड्राइव देखता रहता है, तो वो ऐसा करता है कि वो यू नो वर्चुअल सेंटर्स पे होता है, तब तो उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं होता, चुपचाप उसको मेरे साथ सॉल्व ही करना पड़ता है। पर पेन ड्राइव में और गूगल ड्राइव में कंट्रोल आपके हाथ में होता है, और कई बार जब मैं प्रॉब्लम सॉल्व करने लगता हूँ तो बच्चे क्या कर देते हैं, इस वीडियो को स्किप कर डालते हैं। मैं आपको प्योरली रिकमेंड करता हूं कि सर ईमानदारी से मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, क्योंकि ये पूरा ऑब्जेक्टिव इस बैच का ऑब्जेक्टिव है, मैंने ये रखा है कि मैं आपसे राइटिंग प्रैक्टिस कराऊं, और अगर ये प्रैक्टिस तुम्हारी नहीं हुई ना और आप इसको आज स्किप कर डालते हैं, बिलीव मी इतने जबरदस्त लेक्चर लेने का बाद भी आपको कोई आउटपुट नहीं आने वाला, मैं आपको क्लियरली बता दूं। हाँ, पर आप मेरे साथ सॉल्व करते हैं तो आपको एटलीस्ट एक बार दो बार लिखने की आदत होगी, रिवाइज करने की आदत होगी, आंसर कैसे लिखना है इसकी आदत होगी, तो एक हैबिट शुरू होगी, और हैबिट शुरू करना एक डिसिप्लिन शुरू करना जैसा होता है। यस और नो? डिसिप्लिन जितना ज्यादा बेटर होगा उतना ज्यादा आपको आउटपुट आएगा, राइट। ऑल्दो बैच के टाइमिंग के हिसाब से मुझे क्वेश्चन इसके अंदर में रिस्ट्रिक्ट करने पड़ते हैं कि भैया इस टॉपिक के अंदर मैं इतने क्वेश्चन लूंगा, फिर भी आप अगर देखेंगे तो ओवरऑल मोर देन 350 क्वेश्चंस रखे हैं मैंने पूरे बैच के अंदर में। जैसे मॉड्यूल 1 के अंदर में आप देखोगे तो सॉल्ड अनसॉल्ड मिला करके मोर देन 150 क्वेश्चंस इसके अंदर में हम लोगों ने रखे हुए हैं। समझ में आ रही बात? Because there there is a class, class के अलावा भी क्योंकि डीटी के अंदर में इतना कुछ है, एक्सप्लेनेशन में ही सबसे ज्यादा टाइम चल जाता है। अगर आप देखें तो मोर एंड मोर टाइम जाता है एक्सप्लेनेशन के अंदर में, और प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर में बहुत कम टाइम जाता है, राइट। या फिर एक्सप्लेनेशन जितना बेहतर हो प्रॉब्लम का आंसर्स उतने जल्दी आ जाएंगे आपको, और लिखना ज्यादा, देखिए आंसर आपको 2 मिनट में क्लिक कर जाएगा, लिखना क्या है और कैसे, इसकी प्रैक्टिस आपकी बहुत जरूरी है, चाहे आप किसी भी लेवल ऑफ प्रोफेशनल एग्जामिनेशन में दे रहे हो। और तुम्हारी तो खैर एक आदत भी छूट गई है, ये बात तो तुमको याद रखनी होगी। Is CIT appeal empowered to consider an appeal filed by the assessee challenging the order of assessment in respect of which proceeding before settlement commission abate? Here SC means settlement commission. अच्छा जी, पहला, क्या CIT अपील एम्पावर है कंसिडर करने के लिए एक ऐसा मैटर जो सेटलमेंट कमीशन से अबेट हो चुका है? वैसे मैं आपको याद दिला दूं, ये आपने पढ़ा है सर, पढ़ा है? हाँ पढ़ा है। सेक्शन 251 जब हम पावर पढ़ रहे थे, पावर ऑफ सीआईटी अपील, उस केस में हम लोगों ने देखा था कि सेटलमेंट कमीशन अगर कोई भी केस अबेट कर देता है तो इसके अगेंस्ट में हमारे पास एक एकड़ का पावर है, हम एनल कर सकते हैं, कंफर्म कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, एनहांस कर सकते हैं, और उसी के नीचे इसकी कंडीशन लिखी थी कि कब कर सकते हैं, कि कंडीशन सेटिस्फाई हुई थी या नहीं हुई थी। मैं आपको बताता हूं, सेक्शन 251 ओपन कीजिए।
देखिए पेज नंबर 8 पे आइए, वेयर सेटलमेंट कमीशन अबेट्स, और यहाँ उसकी कंडीशन है कि ऑल इन्फॉर्मेशन जो थी वो प्रोड्यूस होनी चाहिए, रिजल्ट ऑफ इंक्वायरी हेल्ड था, एविडेंस रिकॉर्ड किए गए थे, अदर मटेरियल हैव बीन ब्रॉट। और ऐसे केस अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो सीआईटी अपील एक्सेप्ट कर सकता है, और सीआईटी अपील अगर एक्सेप्ट करता है तो आपको क्या करना है, चार तरीके के पावर दिए गए हैं। तो अगर ये क्वेश्चन आता है whether CIT appeal is empowered to consider an appeal filed by assessee challenging the order in respect of proceeding before settlement commission abates, answer should be yes. Condition लिखनी होगी और पावर लिखना होगा। क्या क्या लिखना होगा बोलो? कंडीशन लिखनी होगी जो वहां लिखी हुई है, प्लस क्या लिखना होगा, पावर लिखना होगा। हालांकि मैं आपको एक और बार बता दूं, ये सेटलमेंट कमीशन क्या है और उसका अबेट वाला मैटर क्या है, आगे एक टॉपिक आ रहा है बिल्कुल सेटलमेंट कमीशन, वहां देखते हैं। एज ऑफ नाउ आंसर लिख लो, क्योंकि मैं ये आंसर आपको वहां नहीं लिखा पाऊंगा, तो यहीं पे ही प्रॉब्लम नंबर 3 लिख लो, आंसर लिख लो, देखते हैं अपन आगे इसे और। चलिए साहब, as per section 251 which deals with power of CIT appeals in disposing an appeal, CIT appeals has following power. Point number A, annul, confirm, reduce, enhance the assessment. However, the above power are subject to following conditions. Point number 1, all material and relevant information has been produced before settlement commission. Point number 2, the result of inquiry is held by settlement commission. Point number 3, evidences are recorded by settlement commission. Other material are brought to records. Done Prabhu?
आगे आइए, question number 4। In an appeal filed against the order of penalty passed by AO, penalty order के अगेंस्ट में जो एओ ने पास करी है, CIT appeal finds that principle of natural justice has been violated and therefore set aside the order with the direction to pass a fresh order. नवंबर 2013 का ये क्वेश्चन है और मैं इसे यहीं पे ऑब्जेक्ट करता हूं अगर आपको याद आए तो। सेक्शन है सेक्शन 251, पेनल्टी ऑर्डर के अगेंस्ट में आप क्या-क्या कर सकते हैं? क्या सेट असाइड करके फ्रेश पेनल्टी डायरेक्ट करने का ऑर्डर दे सकते हैं क्या? आंसर इज नो। यहां पे हमने डिस्कशन भी किया था कि ऐसा कोई पावर है ही नहीं 251 के अंदर में, क्योंकि अगर पेनल्टी ऑर्डर एओ ने लगाया तो वो बहुत सोच समझ के लगाया होगा, और अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड का तो मैटर आ ही जाता है, क्योंकि अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बोला था असेसमेंट ऑर्डर में आता है penalty proceeding has been initiated separately, that is nothing but an opportunity of being heard. Assessee को पूछा जाता है पेनल्टी ऑर्डर के तहत कि ये, ये पेनल्टी इस इस वजह से आपको लगाई गई है। पर क्या सीआईटी अपील एक फ्रेश पेनल्टी डायरेक्ट कर सकता है क्या? आंसर इज नो। सेक्शन 251 इसका पावर ही नहीं देता। जिसको याद नहीं आ रहा वो जाके अपनी बुक पलटाएं, बुक पलटाओ, नहीं याद आ रहा इट्स ओके, ये होगा क्योंकि अभी आपने पहली बार प्रोविजन पढ़ा है, एक बार आपको इसको रिवाइज करना पड़ेगा। और मैं इसीलिए कहता हूं कि बॉस डेली रिवाइज कर लो तो आपको बहुत मजा आ जाएगा। यहां आकर के देख बेटा, पेज नंबर था page number 8, appeal against the order imposing, क्या क्या कर सकता है वो? कंफर्म कर सकता है, रिड्यूस कर सकता है, एनहांस कर सकता है, एनल कर सकता है, लेकिन सेट असाइड करके can not direct for levy of fresh penalty, यहीं पे हमने लिखा था। और ठीक वही क्वेश्चन नवंबर 2013 में आपके साथ आया और आपको पूछ रहा है अब कि क्या डायरेक्ट कर सकता है, फ्रेश लेवी ऑफ पेनल्टी को डायरेक्ट किया जा सकता है क्या? आपका जवाब आना चाहिए नो। क्या लिखेंगे साहब? कुछ नहीं, 251 लिखना है, 251 का लिखना है कि पेनल्टी ऑर्डर के अगेंस्ट में हमारे पास क्या पावर है, बस काम खत्म। नवंबर 2013 का क्वेश्चन है, आइए पढ़ते हैं, लिखते हैं। प्रॉब्लम नंबर 4, प्रॉब्लम नंबर 4 लिखिए साहब, पेनल्टी ऑर्डर के खिलाफ हमारे पास क्या-क्या पावर है। As per section 251 CIT appeal while disposing of the order of AO for levy of penalty shall have following power. Point number 1, क्या कर सकते हैं सर हम? Enhance the penalty, cancel the penalty, annul the penalty, reduce the penalty. However, CIT appeal cannot set aside and direct the assessing officer to levy fresh penalty. Hence, the above statement is not correct.
डन प्रभु। ये यहाँ पे एनएल की जगह कंफर्म आना चाहिए, एनएल नहीं कर सकता। जस्ट क्लिक हुआ कि मैंने यहाँ पे एनएल लिख दिया है, सो आई थॉट कि तुरंत रेक्टिफाई कर दिया जाए। एनएल नहीं हो सकता, कंफर्म हो सकता है। सेट असाइड नहीं हो सकता, एनएल नहीं हो सकता। डन सर, आ जाओ। वाओ, तीन क्वेश्चन एक साथ मई 2001 में पूछा गया। ठीक है सर, डिस्कस करना है फॉलोइंग को, कुछ चीजों को हमें डिस्कस करना है, कर लेंगे सब। चार क्वेश्चन एक साथ दिए, मतलब एक ही क्वेश्चन में चार क्वेश्चन है, बहुत मजे आपके सर आज। CIT appeal has no power to decide a matter that has not raised before him. बताइए ये सही है या गलत है? पूरा गलत है। केस बताइए, सीआईटी वर्सेस पृथ्वी ब्रोकर, हम बिल्कुल कर सकते हैं। Income tax appellate tribunal can not amend its own order, बिल्कुल गलत है। 254 सबसेक्शन 2, हम छह महीने के अंदर में 154 के अंदर में अमेंड नहीं कर सकते, पर 254 के अंदर में तो अमेंड कर ही सकते हैं, तो ये भी बिल्कुल गलत है। A case before appellate tribunal cannot be dealt when there is a difference of opinion amongst the member, बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर डिफरेंस है तो प्रेसिडेंट के पास जाएंगे, प्रेसिडेंट इस मैटर को सॉल्व करेंगे on point to point basis, और उसके बाद डिसीजन मेजोरिटी पे ले लिया जाएगा, यानी तीसरी लाइन भी गलत हो गई। An appeal shall lie to High Court against the order of tribunal.
हाँ, subject to if it is a substantial question of law. अगर सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ है तो बिल्कुल हाई कोर्ट के अंदर में जा सकता है ट्रिब्यूनल का ऑर्डर, मैटर ऑफ फैक्ट पे ट्रिब्यूनल लास्ट अथॉरिटी है। तो बस करना क्या है, लिखना है इसके जवाब। क्या करेंगे, अलग अलग पावर दिया, अलग अलग सेक्शन है, अलग अलग सेक्शंस के अंदर में लिखना होगा। और ऐसा क्वेश्चन जब भी आया ना तो मालिक आप ये समझ लो करीब करीब बारह मार्क को आएगा वो, मतलब यू नो तीन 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 मार्क का क्वेश्चन रहेगा, तीन तीन मार्क का क्वेश्चन चार आपको दे दिए, बारह मार्क का एक सीधा क्वेश्चन आपको बना करके दे देंगे। और तीन तीन मार्क, हाँ तीन तीन मार्क को डिजर्व करते हैं, ऐसा नहीं है तीन मार्क नहीं डिजर्व करते, क्योंकि अलग अलग सेक्शन है और अलग अलग प्रोविजन को पूरा एक साथ पूछ लिया है। मई दो हज़ार एक का क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, आइए फटाफट सॉल्व करते हैं। Question number five, problem number five, page number, problem number five, page number डाल दीजिए। सबसे पहला कौन सा मैटर होगा, सीआईटी का वो मैटर है। पहला, दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट से तो वर्ड चालू होगा साहब। This statement is incorrect as per CIT versus Prithvi broker and shareholder, it is totally at the discretion of appellate authority to accept additional evidence. To accept additional evidence. CIT appeal can also accept the evidence even without filing a revised return.
Done sir. Check करिए दूसरा question. Income tax appellate tribunal cannot amend its own order. This statement is incorrect. As per section 254 subsection 2, ITAT can amend its order within 6 months from the end of the month in which order ought to be rectified was passed. However, no order enhancing the liability or reducing the refund shall be passed unless opportunity of being heard is given. तो लो साहब, ये हो गया दूसरी चीज।
Done sir, आगे बढ़ते हैं। सी क्वेश्चन देख के वापस आ रहा हूं ताकि मैं लिख सकूं आगे का। A case before appellate tribunal cannot be dealt in if there is a difference of opinion. This statement is incorrect. Decision by ITAT shall be taken by bench by majority if members are equally divided, then matter shall be referred to president of ITAT on point to point basis and after discussion the decision shall be taken by majority. Done sir. आइए डी पॉइंट के ऊपर मैं जाके देख रहा हूँ, वापस आ जाऊंगा, आपका अगर रह भी गया होगा तो don't worry. An appeal shall lie to High Court against the order of tribunal.
This statement is true. An appeal to High Court shall lie against the order of tribunal provided it involve a substantial question of law. Whether the case involve substantial question of law or not shall be decided by High Court. Yes, चलिए कितने क्वेश्चन हो गए माबू प्रभु? We have done with 5 question. Sixth sir बस ना सर, आज नहीं करते कल करते। नहीं बेटा, आज, आज बहुत अच्छा दिन है। देखो टाइम है, कंप्लीट कर लो, खत्म कर लो, नया टॉपिक कल से शुरू हो जाएगा। ये 3 क्वेश्चन के लिए कल का टाइम जाएगा। अच्छा कल क्या टॉपिक शुरू कर रहे हैं वो भी मैं आपको बता दूं। कल हम लोग का तीसरा टॉपिक शुरू हो रहा है रिवीजन, जो ऑलमोस्ट कल चालू होकर कल ही खत्म हो जाएगा। दो ही सेक्शन है, 263, 264।
गेटिंग इट और नॉट? तो कल चालू होगा, कल ही खत्म हो जाएगा। रिविजन हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा। याद होगा तो असेसमेंट के चार्ट के ऊपर हम कहाँ हैं वो भी मैं आपको बता दूं। अगर एओ के ऑर्डर के खिलाफ आप खुश नहीं हैं तो हमारे पास तीन रास्ते थे, appeal, revision, rectification. Appeal done, rectification done. कल क्या होगा? रिवीजन। रिवीजन के बाद क्या होगा? इसके बाद हम चालू करेंगे रेड वाले केसेस, सर्च एंड सीजर। हाँ, तो वहां से आप बड़ा मजा आएगा रेड, सर्च एंड सीजर के अंदर में। वो अगेन एक और बड़ा टॉपिक आएगा। अगर अदरवाइज आप देखें तो असेसमेंट प्रोसीजर एक बड़ा टॉपिक था। इसके बाद हमारे जो टॉपिक थे ये जल्दी जल्दी खत्म हुए, राइट, क्योंकि ये बहुत छोटे छोटे टॉपिक थे, इनके अंदर में बहुत ज़्यादा सेक्शन नहीं थे, या सेक्शन थे तो उसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन या कंटेंट वाइज कुछ भी नहीं था। इसके आगे आएगा आपका कौन सा सर्च, जहां पे अगेन you know बहुत सारे सेक्शंस आते हैं और वहां अपने को और टाइम लगेगा। देन उसके बाद आपका सेटलमेंट कमीशन बचता है, एडवांस रूलिंग है और क्लबिंग है। आपका मॉड्यूल वन विल गेट ओवर। तो देखते हैं, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अराउंड 18 लेक्चर्स के अंदर में अपना मॉड्यूल वन खत्म हो जाए और इसके बाद मॉड्यूल टू अपना चालू हो जाएगा, पीजीबीपी, कैपिटल गेन, वो वाले पार्ट चालू हो जाएंगे। तो वहां आपको और ज़्यादा नंबर ऑफ लेक्चर्स बढ़ जाएंगे, तो आपको वहां पे और ज़्यादा ध्यान रखना होगा। मॉड्यूल वन अभी भी आपको कह रहा हूं, हम लोग बहुत अच्छे स्पीड के अंदर में हैं, हम लोग बहुत अच्छी लय के अंदर में चल रहे हैं और आपको अगर मजा आ रहा है तो सर मेरे मेहनत पूरी की पूरी सफल है। दूसरी बात, पूरा का पूरा मॉड्यूल वन करीब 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 तीस से चालीस मार्क के बीच में कहीं कहीं सेट होगा, राइट। और यहां पे आपको यहां पे आपको बहुत ज्यादा मेहनत कर लेनी है और मजा आ रहा है तो पूरी मेहनत कर लो, क्योंकि एक बार यहां पे मेहनत रुक गई या ये पाइलअप होना शुरू हुआ तो अभी आप ये देखो कि आपके बहुत बड़े बड़े टॉपिक बचे हुए हैं, पीजीबीपी, कैपिटल गेन, टीडीएस, ये सब बहुत बड़े बड़े टॉपिक है। और इस टाइम पे उस टाइम उस मॉड्यूल में जाकर के बिलीव मी मॉड्यूल वन फेड होने लग जाएगा। तो अभी से पढ़ना चालू कर दो, अभी से मेहनत करना चालू कर दो। एटलीस्ट क्या कर लो, मैं आपको कहता हूं, अगर आप वीडियो भी देख रहे होंगे तो मैं आपसे कहूंगा कि बॉस एक काम करना, फ्राइडे सैटरडे तक के वीडियो देखो, संडे एक टाइम निकालो और पूरा रिवीजन करो, या फ्राइडे तक के वीडियो देख लो, सैटरडे संडे सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के ऊपर ध्यान दे दो, डीटी साथ साथ में कंप्लीट कर लो एटलीस्ट एक बार, क्योंकि ये इतना ज्यादा वास्ट है। एंड में जाके तुमको याद आएगा जब माइट भी इंटरनेशनल टैक्सेशन पे होंगे सिक्सटी सेवेंटी लेक्चर्स पे, तब तुमको याद आएगा भी नहीं है प्रोविजन हमने कुछ पढ़ी थी। बिलीव मी ऐसा होता है। और इसीलिए मैं हर बार हर बैच में बच्चों को बोलता हूं बेटा तू अभी से पढ़ ले, अभी से ध्यान दे दे और मेरे साथ साथ डीटी कंप्लीट कर ले एटलीस्ट जितना बोल रहा हूं उतना। और मैं आपको एक बहुत अच्छी रिकमेंडेशन ये दूंगा कि जब आप डीटी पढ़ रहे होंगे, राइट, स्पेसिफिकली डीटी पढ़ रहे होंगे, तो बिलीव मी आप इसके साथ साथ में तीन अलग अलग लेक्चर्स मत करना, मैक्स टू मैक्स इसके साथ कोई एक और लेक्चर कर लेना, मे बी इंटरनेशनल टैक्स जो मेरा होगा या जो भी आपने ऑप्शन सेलेक्ट किया होगा, मे बी आईडीटी या may be AMA that is costing, वो कर लेना। बाकी तो मेरे हिसाब से कोई और चीज को हाथ मत लगाना, यही एक इतना बड़ा सब्जेक्ट हो जाता है। ऑलमोस्ट अगर मैं मेरे डेली के भी लेक्चर देखूं तो वो मिनिमम से मिनिमम सवा तीन घंटे के हो रहे हैं और मैक्सिमम ये चार घंटे के ऊपर चल जाते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कितना सिलेबस है। तो आप लोगों को ये अभी तुरंत खत्म करने के बाद क्या करना चाहिए, इसे रिवाइज करना चाहिए, तब जाके आपको एक्चुअल मजा आएगा मालिक।
आइए सिक्स्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। State the circumstances where appellant shall be entitled to produce additional evidence oral और documentary before CIT appeal other than the evidence produce during the proceeding before AO. कौन कौन से ऐसे सर्कमस्टांसेस हैं जहां पे अपीली एंटाइटल होगा प्रोड्यूस करने के लिए एडिशनल एविडेंस जो उसने पहले प्रोड्यूस नहीं किए। याद होगा तो हम किस बारे में बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं रूल नंबर 46 ए के बारे में। रूल नंबर 46 ए कहता है कि सर कुछ चार केसेस के अंदर में आप सीआईटी अपील के सामने एडिशनल एविडेंस ला सकते हैं, जनरल रूल नहीं ला सकते, हालांकि चार केसेस में ला सकते हैं जहां एओ ने प्रोड्यूस करने का अपॉर्चुनिटी नहीं दिया, उस time we was prevented by sufficient cause, that time that documentary evidence was not available और it was necessary to complete the assessment evidence, it is important on the grounds of appeal. तो ऐसे चार केसेस के अंदर में क्या कर सकते हो आप, लिख सकते हो। सर कहां पढ़ा था हमने, 46A, रूल 46A हमने ऊपर पढ़ा था, 46A के बेसिस पे आप इस आंसर को लिख सकते हो। क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ लो अगर क्वेश्चन नहीं पढ़ा होगा तो। डन सर, आइए क्वेश्चन नंबर 6 लिखेंगे। Problem number 6, as per rule number 46A, rule याद आए तो ठीक है, नहीं आए तो कोई बात नहीं। An appellant shall be entitled to produce before CIT appeal. Exam में इसको भी पूरा लिखना, commissioner appeal, evidence either oral or documentary in following circumstances. Point number 1, where assessing officer has refused to admit additional evidence which ought to have been admitted, or point number B, Where appellant was prevented by sufficient cause which he was called upon to produce. C, where appellant was prevented by sufficient cause from producing before AO relevant on the ground of appeal. D, where assessing officer has passed the order without providing opportunity of being heard. Before accepting any additional evidence, CIT appeal shall record the reason in writing.
Done Prabhu, done sir. Last two questions. An appellate tribunal is empowered to grant indefinite stay of demand disputed in appeal before it. Examine the correctness of this statement. क्या indefinite stay of demand दिया जा सकता है? ना मुन्ना ना। अगर आपको याद होगा तो स्टे ऑफ डिमांड कितने दिन के लिए देते? उतने दिन के लिए जितना ऑर्डर में दिया हो, नहीं हुआ तो 180 डेज इज जनरली प्रोवाइडेड। क्या एक्सटेंशन दिया जा सकता है? यस दिया जा सकता है। कितना? अच्छा एक मिनट, 180 डेज का स्टे ऑफ डिमांड देने के टाइम पे भी आपको 20% और equal to the amount of security रखना होगा। तो इसको क्या एक्सटेंड किया जा सकता है क्या? तीन कंडीशन, कंडीशन फुलफिल हुई हो, दूसरा एप्लीकेशन किया गया हो, तीसरा ट्रिब्यूनल जस्टिफाइड हो कि ये एओ की वजह से नहीं है, सॉरी एसएससी की वजह से नहीं है, तो एक्सटेंड कर सकते हैं। However the overall aggregate period should not exceed 365 days. Game over. तो इज दिस स्टेटमेंट करेक्ट और इनकरेक्ट? बिल्कुल इनकरेक्ट। आ जाइए सर, लिखेंगे हम लोग। और ये तो अमेंडमेंट बेस्ड है, तो इस तरीके का क्वेश्चन आप बिल्कुल एक्सपेक्ट कर लो आपकी एग्जाम में। नवंबर 2008 में था, 2021 में भी आएगा, May21 नवंबर 21 के लिए। ये क्वेश्चन को मैं इंपॉर्टेंट मार्क करता हूं क्योंकि ये अमेंडमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। प्रॉब्लम नंबर 7, क्वेश्चन फिर से देख लीजिए।
254 2A लिखना होगा शायद। Yes, as per section 254 2A, the ITAT shall hear and decide the matter within 4 years from the end of financial year in which appeal is filed. On the merits of cases, ITAT can grant stay of demand provided assessee has paid 20% of sum due or such other guarantee. Guarantee is not the right word, security equal to the value. However, such period cannot exceed 180 days from the date of order, and the tribunal has to dispose of the appeal within this period. Where appeal has not disposed of within this period and the delay is not because of assessee and application is filed and condition given in first proviso is satisfied, ITAT can extend the time period, but overall period cannot exceed 365 days. If within this period tribunal did not pass the order, stay shall be vacated. Hence, the statement is not correct. बताइए साहब, क्या हार्ड है और कितने अच्छे दिन लाए। Done sir.
चलिए प्रभु फाइनली आते हैं लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, और लास्ट क्वेश्चन के ऊपर आकर के हमारा चैप्टर फाइनली कर देते हैं एंड, सिर्फ तुमच्यासाठी, तुम्हारे लिए। The Income Tax Authority did not file an appeal to ITAT against the order of CIT appeal decided against Income Tax Department on a particular issue in case of one assessee, Alpi, for assessment year 1819 on the ground that tax effect of such dispute was less than the monetary limit prescribed by CBDT. केस बर्जर पेंट्स वाला नहीं लग रहा आपको? बर्जर पेंट्स का केस कंसिडर किया है? In assessment year 1920, similar issue arose in assessment of Alpi and her sister Palki, which has been decided by CIT appeal against the department. Can Income Tax Department move an appeal to tribunal in respect of assessment year 1920 against the order of CIT appeal for Alpi and her sister Palki? कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं सर। बर्जर पेंट्स को ओवररूल करके सेक्शन को अमेंड किया गया था। सेक्शन है 268A, देख लीजिए साहब। ऐसा कुछ भी नहीं या कोई केस नहीं या ऐसा कोई मैटर नहीं जो आपको नहीं जमेगा। आप बुक जो चाहे रेफर कर लो, सारे क्वेश्चंस तुमको जमने। अगर तुमने कंसेप्चुअली मेरे साथ पढ़ा होगा तो तुमको पूरे केस सहित, मैटर सहित, हिस्ट्री सहित तुमको जमना ही होगा इस केस को। ये केस तुम्हें जमेगा ही जमेगा। बताइए सर, बर्जर पेंट्स का केस था, हाँ, क्या लिखना होगा? 268 लिखना होगा। मैं चाहता हूं क्वेश्चन आप एक बार फिर से पढ़ लें। 268A से रिलेटेड मैटर है, क्या लिखेंगे? 268A लिखेंगे साहब, और क्या लिखेंगे? प्रॉब्लम नंबर 8 आ जाइए साहब। As per section 268A the board has power to issue order or instruction fixing a monetary limit as it deemed fit.
Under section 268 subsection 2, where an authority has not filed any appeal for any issue for an assessee for any assessment year due to above order, such authority is not precluded from filing an appeal on the same issue of same assessee or any assessment year or any other assessee. तो अलकी के पलकी भी चलेगी। To contend further, it shall not be lawful for assessee to contend that authority has acquiesced the decision on the disputed issue. Hence, department can move the appeal for both Alpi and Palki.
लीजिए साहब, खत्म हो गया ये भी केस, खत्म हो गया ये भी चैप्टर। आ जाइए, आठ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया हमने, यहाँ के आठ क्वेश्चन और इधर के दो दस, टेन प्लस टू ट्वेल्व, ट्वेल्व क्वेश्चन इस चैप्टर के अंदर हमने सॉल्व किए, जिसमें से चार अनसॉल्व, सॉरी चार सॉल्व, आठ अनसॉल्व क्वेश्चन थे। कुछ एमसीक्यूज यहाँ पे दिए हुए हैं, चलिए बात कर रहे हैं तो पाँच पाँच मिनट में खत्म भी कर देते हैं। What are the power of CIT appeals? To confirm, to reduce, to enhance. आपको नहीं लगता all of the above are the general powers? The order passed by AO under the direction of DRP is appealable to. देखिए अब एक बात सुनिए, ये डीआरपी वाला मैटर है जो अब तक के हम लोगों ने पढ़ा नहीं है, पर डीआरपी वाला जो मैटर होता है ये अपीलेबल है कहाँ पे? आईटीएटी के अंदर में। तो ITAT is the right thing. CIT appeal के सामने डीआरपी के ऑर्डर्स नहीं जाते, ये हमने पढ़ा है। Appeal can be filed to High Court only if there is a question of fact. False, only if there is a question of law. Appeal to High Court against the order of ITAT can be filed within 120 days. Appellate tribunal may at any time within dash from the end of the month in which order is passed with a view to rectify. 6 months. Answer should be B. Appeal to ITAT can be filed if there is a question of law or question of fact. हालांकि question of fact के लिए लास्ट अथॉरिटी है। CIT appeal to dispose of appeal within 1 year from the end of financial year in which such appeal is filed. Where the order made under 154 or 155 having the effect of enhancing the assessment or reducing a refund, appeal shall lie to CIT appeals.
Appeal can be filed with CIT appeal only if the assessee has paid the tax on the amount of income returned by him in case where return has been filed by the assessee. Answer is true. इसे हम कहते हैं प्री डिपॉजिट ऑफ टैक्स। हालांकि स्टे ऑफ डिमांड वाला अगर क्वेश्चन इसके अंदर में पूछा होता तो इसमें आंसर फॉल्स होता, बट अगर उन्होंने एकदम जनरल क्वेश्चन पूछा है, एकदम स्ट्रेट क्वेश्चन पूछा है, तो आपका आंसर यही आना चाहिए, ट्रू। Is that done Prabhu? So almost 9 से 10 एमसीक्यू भी हम लोगों ने इस पर सॉल्व कर दिया। फाइनली टॉपिक क्या हो चुका है, ओवर हो चुका है प्रभु। So by the end of 13 lectures हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं प्रभु हमारे कुछ वेरियस टॉपिक्स। हम लोगों ने 6 टॉपिक अब तक के कंप्लीट कर लिए हैं 13 लेक्चर्स के अंदर में। 6 topic is a very good speed. Might भी आपको ऐसा लग सकता है कि सर हम तो दो-दो दिन के अंदर में एक टॉपिक कर रहे हैं, पर आप शायद समय नहीं देख रहे हैं, हम टाइम बहुत इन्वेस्ट कर रहे हैं। हम ऑलमोस्ट 3.5 से 4 घंटे, 3.5 आवर्स टू 4 आवर्स डेली इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इसके अंदर में बहुत अच्छा पेस कवर होता है और आपको 43 टॉपिक्स कवर करने हैं, इस बात को बिल्कुल नहीं भूलेंगे। उसमें से हम सिर्फ 6 टॉपिक के ऊपर आए हैं, राइट। सो पढ़ते रहिएगा, कोई डाउट आएगा तो मैं आपके मैसेज का इंतजार जरूर कर रहा हूं, मजा आ रहा है तो वो भी बता दीजिएगा साहब, बिल्कुल राइट। एंड बाय बोलो बच्चों, आज के लिए इतना ही, कल हम नया टॉपिक चालू करेंगे, रिविजन।